Welcome to Green Board, मेरा नाम है मनदीप। इस वीडियो में करेंगे क्लास 10th के सब्जेक्ट maths चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम है pair of linear equations in two variable से इसकी करेंगे एक्सरसाइज 3.2। नई NCERT बुक के अकॉर्डिंग एक्सरसाइज 3.2 में टोटल तीन क्वेश्चंस हैं। तीनों क्वेश्चंस को एक एक करके इसी वीडियो में सॉल्व करेंगे। वीडियो की लेंथ जो है वो लंबी होगी क्योंकि जो भी तीन क्वेश्चन दिए गए हैं इनके कई कई पार्ट्स हैं। सो 3.2 को शुरू करते हैं गाइज नेक्स्ट पेज से। एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर 1 हमारे सामने है। क्वेश्चन नंबर 1 में कहा गया है solve the following pair of linear equations by the substitution method. अब सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या होता है ये इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में एक्सप्लेन किया गया है एग्जांपल के साथ। तो पहले इंट्रोडक्शन वाली वीडियो जरूर देख लेना, लिंक आपको दिया गया है इंट्रोडक्शन वाली वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सब्स्टिट्यूशन मेथड अगर आपको आता है तो बिल्कुल इजीली आप पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सोल्व कर सकते हो और जो भी वेरिएबल यहां पर एक्स और वाई है उनकी वैल्यू फाइंड कर सकते हो। सो फर्स्ट वाले पार्ट में हमें दो इक्वेशंस दी गई हैं, ऊपर वाली हो जाएगी हमारी गाइस फर्स्ट इक्वेशन, नीचे वाली हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन। सॉल्यूशन में क्या करेंगे, जो भी हमारी फर्स्ट वाली इक्वेशन है ना इसको यहां से सोल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो यहां पर मैं लिखूंगा फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट वाली इक्वेशन से इसको सोल्व करना शुरू करेंगे। तो फर्स्ट वाली जो भी हमारी इक्वेशन है यहां पर लिख लेते हैं। फर्स्ट वाली इक्वेशन हमारी है x प्लस में y इक्वल्स टू में आ जाता है 14। यहां से क्या करना है, हमें किसी भी एक वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड कर लेना है। यहां पर हमारा x है और y है, किसी भी एक वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड करना है तो x वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड करते हैं। x इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा 14 और जो भी हमारा प्लस का y है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का y। जो भी हमारी ये x की वैल्यू आई है 14 माइनस में y, इस x की वैल्यू को सेकंड इक्वेशन में x की जगह पर हमें पुट कर देना है और सोल्व करना है। तो उसके लिए यहां पर मैं लिखता हूं पुट x इक्वल्स टू में 14 minus y in equation second. जो भी ये वैल्यू है इसे सेकंड इक्वेशन में पुट करेंगे तो यहां पर मैं लिखता हूं सेकंड इक्वेशन जो कि है x माइनस में y इक्वल्स टू में 4। अब जो भी हमारा x है इसकी जगह पर हमें 14 माइनस y रखना है, तो x की जगह पर आ जाएगा हमारा 14 माइनस में y। उसके बाद क्या होगा, इस x की जगह पर ये वैल्यू आ गई, इसके बाद वाली वैल्यू माइनस वाई और इक्वल्स का 4, ये एज इट इज यहां पर आ जाएंगे। अब यहां पर हमें जो भी वैल्यूज है ना उनको कैलकुलेट करना है। बिल्कुल सिंपल मेथड है। आगे जो भी हमारा माइनस का y है ये भी हमारा माइनस का y है, minus y minus y, sign minus का ही रहेगा लेकिन दोनों ऐड हो जाएंगे, दोनों वैल्यूज माइनस की हैं। तो y और y ये हो जाएगा हमारा टू वाई इक्वल्स का साइन लगा करके हमारा 4 एज इट इज आ जाएगा। 14 यहां पर प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का 14। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो यहां पर हमारा y एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में 4 में से 14 को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करते हैं तो वैल्यू हमें माइनस में मिलती है और यहां पर वैल्यू क्या आएगी, इनका डिफरेंस। 14 और 4 का डिफरेंस होता है गाइज यहाँ पर 10। इसके अलावा हमें माइनस टू का भी ध्यान रखना है। माइनस टू वाई के साथ मल्टीप्लाई है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में माइनस का 2। ऊपर भी माइनस का साइन है, नीचे भी माइनस का साइन है, माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा। 2 के टेबल में 10 आता है तो 2 से 10 को कैंसिल कर देंगे 5 टाइम्स पर। जो भी हमारा y है उसकी वैल्यू हो जाती है गाइज 5। Y की वैल्यू हमें पता चल गई है। अब x की वैल्यू भी हमें फाइंड करनी होगी। X की वैल्यू फाइंड करने के लिए कोई भी फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन उठा लेनी है और y की वैल्यू जो भी हमें मिली है y की जगह पर उसे पुट कर देना है। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन उठा लेता हूं। फर्स्ट वाली इक्वेशन हमारी है x प्लस में y इक्वल्स टू में 14। यहाँ पर हमारा x एज इट इज रहेगा, प्लस का y जो है हमारा ये y के है, इसकी वैल्यू हमने 5 फाइंड कर ली है, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा 5 इक्वल्स टू में आ जाएगा 14। So x as it is equals to में 14 आ जाएगा। हमारा जो भी 5 है ना उसको दूसरी तरफ फेंक दो, प्लस का है दूसरी तरफ फेंक देंगे तो हो जाएगा माइनस का 5। x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 14 में से 5 को माइनस करेंगे तो x की वैल्यू मिल जाएगी गाइज हमें 9। हमें दो चीजें फाइंड करनी थी, सोल्व करना था जो भी पेयर ऑफ इक्वेशंस है इनको। तो y की वैल्यू हमें 5 मिलती है, x की वैल्यू हमें 9 मिलती है। यहां पर लिख देंगे x इक्वल्स टू में 9 और y इक्वल्स टू में 5। ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 के फर्स्ट वाले पार्ट का आंसर यानी कि सॉल्यूशन। जैसे फर्स्ट वाले पार्ट को सोल्व किया है इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 1 के जो भी पार्ट्स हैं उनको सबको भी सोल्व करेंगे। पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सोल्व करने के जो भी मेथड्स हैं जब आपको वो क्लियर हो जाते हैं तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होगी। NCERT बुक में इनफ क्वेश्चंस नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा Oswal गुरुकुल का ये क्वेश्चन बैंक है। ये मैथ और साइंस दोनों सब्जेक्ट्स के लिए अवेलेबल है। इसमें इनफ क्वेश्चंस दिए गए हैं प्रैक्टिस के लिए। जो भी सिलेबस है लेटेस्ट उसके अकॉर्डिंग इसको डिजाइन किया गया है। 2024 में जो भी एग्जाम्स होंगे उसमें आप अच्छा परफॉर्म कर पाओगे अगर इस क्वेश्चन बैंक से आप प्रैक्टिस करोगे तो। जो भी Oswal गुरुकुल के ये क्वेश्चन बैंक्स हैं इनको परचेज करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से परचेज कर सकते हो या फिर डायरेक्ट Amazon पे जाओ, सर्च करो Oswal गुरुकुल क्वेश्चन बैंक्स और परचेज करो। जो भी एग्जाम है उसकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करो। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के सेकंड वाले पार्ट पर, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 1 का सेकंड वाला पार्ट आ जाता है। इसमें भी हमें दो इक्वेशंस दी गई हैं, ऊपर वाली फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी, नीचे वाली सेकंड इक्वेशन हो जाएगी। हम इसको सोल्व करेंगे फर्स्ट वाली इक्वेशन से। तो यहां पर मैं लिखता हूं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, जो भी फर्स्ट वाली इक्वेशन है हमारी s minus t equals to में 3, उसको एज इट इज यहां पर लिख लेंगे s minus t equals to में 3। यहां से वेरिएबल की वैल्यू फाइंड कर लेंगे किसी भी एक वेरिएबल की। S और t हमारे दो वेरिएबल हैं तो s की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। s इक्वल्स टू में आ जाएगा 3 माइनस का t है, दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो हो जाएगा प्लस का टी जो भी हमारी यहाँ पर वैल्यू मिली है एस की, इस एस की वैल्यू को सेकंड वाली इक्वेशन में एस की जगह पर पुट कर देंगे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूं put s equals to three plus में टी इन इक्वेशन सेकंड, इस वाली वैल्यू को एस की जगह पर सेकंड इक्वेशन में रख देंगे। तो सेकंड इक्वेशन सबसे पहले यहां पर लिखी जाएगी, एस अपॉन में थ्री प्लस में आ जाएगा हमारा टी अपॉन में टू और इक्वल्स टू में सिक्स हमारा एज इट इज है। अब इसमें एस की जगह पर उसकी वैल्यू थ्री प्लस में टी पुट करेंगे तो बिल्कुल सिंपल एस की जगह पर आ जाएगा हमारा थ्री प्लस में टी, उसके बाद डिनोमिनेटर वाला three as it is plus का साइन लगा लेंगे, टी हमारा एज इट इज आ जाएगा अपॉन में टू और इक्वल्स टू में सिक्स है। अब इसे नेक्स्ट स्टेप जो है वो यहाँ पर परफॉर्म करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, हमें जो भी डिनोमिनेटर वाली वैल्यू है उनका एलसीएम लेना है। थ्री और टू है, एलसीएम कितना मिलेगा हमें, एलसीएम आ जाएगा गाइज सिक्स है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऊपर हमारी कौन सी वैल्यूज आती हैं। देखो बिल्कुल सिंपल है, अलग-अलग वैल्यूज हैं, दोनों का एलसीएम हमने निकाल लिया है। तो टू को थ्री प्लस टी में मल्टीप्लाई कर दो, थ्री को टी में, इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दो। टू को थ्री प्लस टी से मल्टीप्लाई करेंगे, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स। उसके बाद इसी टू को टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू टी, इसके बाद प्लस का साइन एज इट इज। इस वाले टी में हमें थ्री मल्टीप्लाई करना है, क्रॉस में मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री टी हो जाएगा मल्टीप्लाई करने पर, यहां पर आ जाएगा हमारा थ्री टी और इक्वल्स में जो भी हमारी वैल्यू सिक्स है वो एज इट इज आ जाएगी। अब इसे नेक्स्ट स्टेप क्या करना होगा, जो भी वैल्यूज हैं उनको कैलकुलेट करेंगे। हमारी वैल्यूज सिक्स प्लस में टू टी, उसके बाद प्लस का थ्री टी, ये एज इट इज आएंगी, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। यहां पर सिक्स डिवाइड में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे हो जाएगा मल्टीप्लाई में। सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स है। अब इससे आगे जो भी हमारी वैल्यूज हैं, देखो टू टी और थ्री टी दोनों को ऐड कर देंगे। टू टी प्लस में थ्री टी ये हो जाएगा हमारा फाइव टी इक्वल्स टू में हमारा थर्टी सिक्स है एज इट इज। यहां पर सिक्स प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का सिक्स। इसके बाद जो भी हमारी टी की वैल्यू है वो फाइंड करेंगे। टी इक्वल्स टू में थर्टी सिक्स में से सिक्स को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी और फाइव यहां पर मल्टीप्लाई में टी के साथ जो है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा गाइज डिवाइड में फाइव है। यहां पर फाइव से थर्टी को कैंसिल किया जा सकता है, फाइव से थर्टी को कैंसिल करेंगे सिक्स टाइम्स पर टी की वैल्यू आ जाती है यहां पर सिक्स। बिल्कुल सिंपली टी की वैल्यू हमने फाइंड कर ली है। अब एस की वैल्यू फाइंड करनी होगी। एस की वैल्यू फाइंड करने के लिए जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है ना, उसमें जो भी हमारी टी की वैल्यू है उसको पुट करेंगे। तो यहाँ पर first equation S minus T equals to में थ्री मैं एज इट इज लिखता हूँ। एस हमारा एज इट इज माइनस का साइन लगा लेंगे। टी की वैल्यू हमने फाइंड की है सिक्स, तो यहां पर आ जाएगा हमारा सिक्स इक्वल्स टू में थ्री हमारा एज इट इज। एस की वैल्यू क्या होगी हमारी, एस इक्वल्स टू में थ्री हो जाएगा, माइनस सिक्स है दूसरी तरफ भेज देंगे तो ये हो जाएगा प्लस का सिक्स है। एस की वैल्यू आ जाएगी हमारी थ्री प्लस सिक्स नाइन। क्वेश्चन नंबर वन के सेकंड वाले पार्ट में हमने t की वैल्यू फाइंड कर ली गाइज सिक्स, उसके बाद s की वैल्यू फाइंड कर ली है नाइन। ये हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर वन के सेकंड वाले पार्ट के सॉल्यूशन। जैसे सेकंड वाले पार्ट को किया है इसी तरह से थर्ड वाले पार्ट को सोल्व करेंगे। उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट हमारे सामने है। ऊपर वाली फर्स्ट इक्वेशन, नीचे वाली सेकंड इक्वेशन। सॉल्यूशन में हम सोल्व करेंगे इक्वेशन फर्स्ट से। तो यहां पर लिख दिया है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। फर्स्ट वाली इक्वेशन को देखोगे three x minus y equals to में थ्री हमें दी गई है। y के साथ कोई भी कोफिशिएंट नहीं है तो y की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। जो भी फर्स्ट इक्वेशन है उसको यहां पर लिखता हूं three x minus y equals to में थ्री। यहां से y की वैल्यू फाइंड करने का मतलब होगा y के अलावा जो कुछ भी है दूसरी तरफ उसको शिफ्ट कर देना है। तो यहां पर बचेगा हमारा माइनस वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा थ्री। इसके बाद थ्री एक्स प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का थ्री एक्स। अब यहां पर हमें y की वैल्यू फाइंड करनी थी लेकिन मिली हमें है माइनस वाई की। इस सिचुएशन में हमें क्या करना होता है, जो भी हमारी इक्वेशन है ना पूरी की पूरी इक्वेशन से माइनस साइन कॉमन ले लेना होता है। माइनस साइन कॉमन लेने के बाद बचेगा क्या, देखो गाइज माइनस साइन कॉमन लिया है तो अंदर प्लस का हो जाएगा, y प्लस का हो गया। माइनस साइन कॉमन लेने का बिल्कुल बेसिक मीनिंग होता है जो भी प्लस वाली वैल्यूज हैं वो माइनस में हो जाती हैं और माइनस वाली वैल्यूज प्लस में हो जाती हैं। तो y माइनस का था प्लस का हो गया, इसके बाद इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। यहां पर थ्री एक्स कैसा है, माइनस का है, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स प्लस का। इसके बाद जो ये वाला थ्री है इसके आगे कोई भी साइन नहीं है, इट मीन्स प्लस का थ्री है, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का थ्री। जो भी माइनस साइन हमने कॉमन लिया है, माइनस साइन कॉमन लेने के बाद हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, y इक्वल्स टू में थ्री एक्स माइनस में थ्री। अब जो भी हमारी ये y की वैल्यू आई है इसको सेकंड इक्वेशन में y की जगह पर पुट करेंगे। तो यहां पर मैं लिखता हूं put y equals to three x minus three in equation second. Second equation में y की वैल्यू जो भी यहां पर हमने फाइंड की है उसको पुट करेंगे। तो सेकंड इक्वेशन यहां पर एज इट इज लिखेंगे, नाइन एक्स माइनस में आ जाएगा थ्री वाई और इक्वल्स टू में आ जाएगा नाइन है। अब यहां पर y की जगह पर वैल्यू पुट करनी है तो नाइन एक्स हमारा एज इट इज माइनस में थ्री आ जाएगा। ये हमारा y रहा, y की जगह पर हमें वैल्यू रखनी है थ्री एक्स माइनस में थ्री, तो यहां पर आ जाएगा हमारा गाइज थ्री एक्स माइनस में थ्री ब्रैकेट क्लोज करके इक्वल्स टू में नाइन हमारा एज इट इज। अब इसको आगे सोल्व करते हैं। यहां पर जो भी हमारा नाइन एक्स है वो तो एज इट इज आ जाएगा, इसके बाद माइनस का साइन भी लगा लेंगे, थ्री और थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री जा हो जाएगा गाइज यहां पर नाइन। इसके बाद जो एक्स है ये एज इट इज यहां पर लग जाएगा और माइनस का थ्री जो है ना ये एज इट इज यहां पर आ जाएगा। इसके बाद सॉरी माइनस का थ्री नहीं आएगा, इसमें भी हमें मल्टीप्लाई करना है। माइनस का थ्री है, माइनस का थ्री है, माइनस थ्री से माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, उसके बाद थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा नाइन और इक्वल्स टू नाइन हमारा एज इट इज ये वाला यहाँ पर आ जाएगा। अब इसको आगे सोल्व करेंगे, ध्यान से देखना यहाँ पर 9x में से 9x को हम माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो। बचा क्या है, देखो ये वाली वैल्यू सोल्व करने पर जीरो हो गई, बचा हमारा 9 इक्वल्स टू में 9, तो यहां पर आ जाएगा हमारा 9 इक्वल्स टू में 9 है। जो वेरिएबल हमारा x था वही हमारा जीरो हो गया है, हमें वैल्यू मिलती है 9 इक्वल्स टू में 9, जो भी नंबर्स हैं सिर्फ वो बचे हैं। तो इस वाली कंडीशन को हमेशा ध्यान में रखना, जब भी वेरिएबल्स हमारे कैंसिल हो जाते हैं और सिर्फ नंबर्स हमें मिलते हैं और एक दूसरे के इक्वल मिल जाते हैं, तो इस वाली कंडीशन में जो भी पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस हैं उनके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं। तो यहां पर हमें लिख देना है pair of linear equations have infinite solution. को जो भी पेयर दिया गया है थर्ड वाले पार्ट में इक्वेशंस का, इनके इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। क्वेश्चन नंबर वन के थर्ड वाले पार्ट का ये हो जाता है हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर वन के फोर्थ वाले पार्ट को सोल्व करने के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन के फोर्थ वाले पार्ट पर आ जाते हैं। फोर्थ वाले पार्ट में पेयर ऑफ इक्वेशंस हमें जो दी गई हैं, यहां पर कोफिशिएंट्स को ध्यान से देखोगे तो डेसिमल के बाद एक नंबर दिया गया है। अगर मैं इनको इजी करना चाहूं, इसको सिंप्लीफाई करना चाहूं, तो जो भी हमारा पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है इनको सोल्व करना ईजी हो जाएगा। कैसे इजी होगा वो भी बता देता हूं आपको। या तो आप डायरेक्ट सोल्व कर सकते हैं या फिर इजी इनको सिंप्लीफाई करके सोल्व कर सकते हैं। मैं सिंप्लीफाई करके सोल्व करना बताऊंगा क्योंकि मेरा काम है आपको इजी सॉल्यूशन प्रोवाइड करना, इजी मेथड आपको सिखाना। जो भी हमारी फर्स्ट वाली इक्वेशन है और जो भी हमारी सेकंड वाली इक्वेशन है, दोनों इक्वेशंस को मैं क्या करता हूं, टेन से मल्टीप्लाई कर देता हूं। दोनों इक्वेशंस को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। सॉल्यूशन में यहां पर ऊपर वाली इक्वेशन को टेन से मल्टीप्लाई करूंगा, टेन को जीरो पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा हमारा टू, और जो भी हमारा वेरिएबल एक्स है वो एज इट इज इसके साथ में आ जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से टेन से यहां पर मैं जीरो पॉइंट थ्री वाई को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा मेरा थ्री वाई। इसके बाद इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। जो भी टेन है इसको वन पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा यहां पर थर्टीन। ये हो जाएगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन। बिल्कुल इसी तरह से सेकंड वाले इक्वेशन को भी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से जीरो पॉइंट फोर एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फोर एक्स। इसके बाद प्लस का साइन लगा करके टेन को जीरो पॉइंट फाइव वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव वाई इक्वल्स का साइन लगा करके टेन को टू पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। ये हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन। या तो आप इक्वेशंस को डायरेक्ट सोल्व कर सकते हो जैसे हमने फर्स्ट से लेके थर्ड इक्वेशन को सोल्व किया, या फिर आप इनको इस तरह से सिंप्लीफाई कर लो उसके बाद सोल्व कर लो। यहां पर जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है और सेकंड इक्वेशन है, फर्स्ट इक्वेशन से इसको सोल्व करना शुरू करेंगे तो यहां पर मैं लिखता हूं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। फर्स्ट वाली इक्वेशन को यहाँ पर एज इट इज लिख लेते हैं, टू एक्स प्लस में थ्री वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा थर्टीन। यहाँ पर एक वेरिएबल की वैल्यू हम फाइंड करेंगे, x यहाँ पर है, y भी यहाँ पर है, x की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। x की वैल्यू फाइंड करने का मतलब होगा x तो यहीं पर रहेगा, x के अलावा जो कुछ भी है दूसरी तरफ चला जाएगा। दूसरी तरफ हमारे पास पहले से है थर्टीन, इसके बाद क्या होगा, प्लस का थ्री वाई है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का थ्री वाई। डिनोमिनेटर में भी कुछ ना कुछ वैल्यू यहां पर आएगी क्योंकि x के साथ यहां पर टू कैसे है मल्टीप्लाई में, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में। जो भी हमारी ये x की वैल्यू आई है इसको सेकंड वाली इक्वेशन में x की जगह पर पुट करना होगा। तो यहां पर लिखूंगा पुट x इक्वल्स टू में thirteen minus three y upon two in equation second. Second equation में x की जगह पर ये वैल्यू हमें रखनी है, तो सेकंड इक्वेशन को सबसे पहले यहां पर लिख लेते हैं जो कि है फोर एक्स, उसके बाद प्लस में फाइव वाई इक्वल्स टू में ट्वेंटी थ्री। यहां पर फोर हमारा एज इट इज आ जाएगा। फोर के साथ में जो x है उसकी जगह पर हमें ये वैल्यू पुट करनी है, तो यहां पर रख देते हैं x की जगह पर वैल्यू जो आ जाएगी हमारी थर्टीन माइनस में थ्री वाई, इसके बाद डिनोमिनेटर में टू ब्रैकेट क्लोज करेंगे। जो भी x था हमारा उसकी जगह पर हमने ये वैल्यू रख दी है। इसके आगे हमारी वैल्यूज जो भी हमारा प्लस का फाइव वाई है और इक्वल्स टू में ट्वेंटी थ्री है, ये एज इट इज आ जाएंगे। अब जो भी वैल्यू पुट की है उसके बाद आगे सोल्व करेंगे इसको। यहां पर एक सिंपल बात आप देख सकते हो, नीचे की तरफ टू है, ऊपर की तरफ फोर है, ब्रैकेट के बीच में और फोर के बीच में कोई भी साइन नहीं है, इट मीन्स मल्टीप्लाई है, यानी कि इस वाले टू से फोर को कैंसिल किया जा सकता है। टू से फोर को कैंसिल करेंगे टू टाइम्स पर, जो भी कैंसिल करने पर हमारी वैल्यू है वो इस ब्रैकेट के साथ कैसे है, मल्टीप्लाई में है, यानी कि टू को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी सॉरी ट्वेंटी सिक्स। इसके बाद जो भी हमारा टू है उसको थ्री वाई से भी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा, देखो साइन कौन सा आएगा, माइनस का थ्री वाई है, टू प्लस का है, प्लस माइनस साइन आ जाएगा माइनस का, उसके बाद टू को थ्री वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स वाई। देन जो भी हमारी ये वाली वैल्यूज हैं फाइव वाई इक्वल्स टू में ट्वेंटी थ्री, ये एज इट इज आ जाएंगी। यहां पर आगे इसको सोल्व करेंगे तो बिल्कुल सिंपल हमारी वैल्यूज हमें मिलती जाएंगी। सबसे पहले y वाली जो टर्म्स हैं उनको सोल्व करते हैं। प्लस वाली जो टर्म है उसको पहले लिखेंगे जो कि फाइव वाई है, यहाँ पर हमारा फाइव वाई आ जाएगा। इसके बाद माइनस का सिक्स वाई है, इसको यहाँ पर लिखा जाएगा माइनस का सिक्स वाई इक्वल्स टू में हमारा ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी सिक्स। अब यहां पर देखो बिल्कुल सिंपल चीज आपको मैं बताऊंगा, फाइव वाई में से सिक्स वाई को माइनस करना है, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को जब माइनस करते हैं तो साइन लगता है माइनस का और इनका डिफरेंस फाइंड किया जाता है। फाइव वाई और सिक्स वाई का डिफरेंस कितना है, सिर्फ एक वाई का इसमें डिफरेंस है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा वाई इक्वल्स टू में यहाँ पर भी सेम कंडीशन अप्लाई होगी, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करेंगे तो साइन माइनस का लगेगा और इनका डिफरेंस कितना है 26 और 23 का डिफरेंस है 3 का। यहाँ पर भी माइनस का साइन है, यहाँ पर भी माइनस का साइन है, माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, y की वैल्यू हमें मिल जाएगी 3। जो भी y की वैल्यू हमें मिली है उसको इस वाली फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देंगे तो जो भी हमारी x है उसकी वैल्यू हमें मिल जाएगी। तो फर्स्ट इक्वेशन को यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ जो कि है टू एक्स प्लस में आ जाएगा थ्री वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा थर्टीन। मुझे क्या करना है, y की जो भी वैल्यू थ्री आई है इस वाले y की जगह पर पुट करना है और सोल्व करना है। तो यहाँ पर हमारा two x as it is plus में थ्री आ जाएगा, y आ गया यहाँ पर, इसकी वैल्यू हमें रखेंगे यहाँ पर थ्री, तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा, इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा थर्टीन। आगे सोल्व करेंगे तो टू एक्स प्लस में थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन, इक्वल्स टू में थर्टीन हमारा एज इट इज. यहाँ पर हमारा टू एक्स आ जाएगा इक्वल्स टू में यहाँ पर थर्टीन प्लस का नाइन है, यहाँ पर दूसरी तरफ इसको फेंक देते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का नाइन है। यहाँ पर x की वैल्यू हमें फाइंड करनी है तो थर्टीन में से नाइन को माइनस करेंगे हो जाएगा यहाँ पर गाइज फोर। उसके बाद x के साथ में जो टू है इसको भी दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, मल्टीप्लाई में है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में। टू से फोर को कैंसिल करेंगे, टू टाइम्स पर x की वैल्यू हमें मिल जाएगी टू। क्वेश्चन नंबर वन के फोर्थ वाले पार्ट में जो भी हमारा x है उसकी वैल्यू हमें टू मिल जाती है, y जो है उसकी वैल्यू हमें थ्री मिल जाती है। ये हो जाएंगे फोर्थ वाले पार्ट के सॉल्यूशन यानी कि आंसर। फिफ्थ वाले पार्ट को भी सोल्व करेंगे, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन का फिफ्थ वाला पार्ट है। फिफ्थ वाले पार्ट में भी दो इक्वेशन है, ऊपर वाली फर्स्ट नीचे वाली सेकंड। फर्स्ट इक्वेशन से सोल्व करना शुरू करेंगे। फर्स्ट इक्वेशन को एज इट इज यहाँ पर लिखते हैं। सबसे पहले रूट टू एक्स, इसके बाद आ जाएगा हमारा प्लस में root three y, then equals to में आ जाएगा जीरो। यहाँ से क्या करते हैं, x की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं या फिर y की वैल्यू भी फाइंड कर सकते हैं। किसी भी एक वेरिएबल की वैल्यू हमें फाइंड करनी होगी। मैं फाइंड करूंगा x की, x इक्वल्स टू में क्या होगा, इधर जीरो है यानी कि प्लस का थ्री वाई है, इसको दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का रूट थ्री वाई। इसके बाद x के साथ में यहाँ पर रूट टू भी है तो इसको भी दूसरी तरफ शिफ्ट करना होगा। ये मल्टीप्लाई में है, x के साथ दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में रूट टू। जो भी हमारी ये x की वैल्यू आई है इसको सेकंड इक्वेशन में इसे x की जगह पर पुट करेंगे तो यहां पर मैं लिखता हूं पुट x इक्वल्स टू में माइनस रूट थ्री अपॉन में root two y in equation second. Second equation में x की जगह पर ये वाली वैल्यू हमें रख देनी है। तो बिल्कुल सिंपल सेकंड वाली जो भी हमारी इक्वेशन है रूट थ्री एक्स माइनस का आ जाएगा यहाँ पर root two y equals to में जीरो। जो भी सेकंड वाली इक्वेशन है एज इट इज हमने लिख दी है। अब x की जगह पर ये वाली वैल्यू रखते हैं तो यहाँ पर हमारा root three as it is आएगा, x की जगह पर आ जाएगा गाइज हमारा माइनस में रूट थ्री अपॉन में आ जाएगा रूट टू।
y हमारा एज इट इज आ जाएगा, यानी कि ये वाली जो वैल्यू है यहाँ पर मैंने लिख दी है। इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके जो भी आगे वाली वैल्यूज हैं एज इट इज यहाँ पर आ जाएंगी, माइनस का रूट टू वाई और इक्वल्स टू में जीरो। आगे इसको सोल्व करेंगे यहाँ पर। अब हमें क्या करना होगा, ब्रैकेट ओपन करना होगा। ब्रैकेट ओपन करते ही एक बात ध्यान रखना, ब्रैकेट ओपन होने पर क्या होगा, जो भी बाहर वाली वैल्यू है अंदर वाली वैल्यूज में मल्टीप्लाई होगी। बाहर है रूट थ्री, अंदर है रूट थ्री माइनस का, प्लस माइनस साइन हो जाएगा यहाँ पर माइनस का। रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो बिल्कुल सिंपल टर्म आपको बता देता हूँ, अगर रूट थ्री मल्टीप्लाई में रूट थ्री करते हैं तो वो इक्वल होता है थ्री के। कैसे होगा, यहाँ पर रूट के अंदर हो जाएगा हमारा थ्री मल्टीप्लाई में थ्री, पेयर बनने पर एक वैल्यू बाहर निकल जाती है। तो रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा गाइज थ्री, और माइनस का साइन कैसे आया है बता चुका हूँ, और इसके साथ में y भी हमारा एज इट इज आ जाएगा। डिनोमिनेटर वाली वैल्यू हमारी रूट टू है, ये एज इट इज यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद आगे वाली वैल्यूज जो हैं वो एज इट इज आ जाएंगी, माइनस का रूट टू वाई और इक्वल्स टू में जीरो। अब इसको आगे सोल्व करने के लिए जो भी डिनोमिनेटर वाली वैल्यूज हैं उनका हमें एलसीएम हो लेना होगा। एलसीएम लेने के लिए सिर्फ हमारे पास एक ही वैल्यू है, अगर एक ही वैल्यू है तो वो ही एलसीएम होगी। रूट टू का एलसीएम लेंगे तो रूट टू ही आएगा। ऊपर वाली वैल्यूज में जो चेंजेस होंगे वो ध्यान रखने हैं। देखो एलसीएम हमने रूट टू लिया है और यहाँ पर भी रूट टू है, तो इसके ऊपर वाली वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं होगा। माइनस का थ्री वाई एज इट इज आएगा, उसके बाद माइनस का साइन एज इट इज ये वाला आ गया है। रूट टू वाई के नीचे कुछ भी नहीं है, इट मीन्स हमें इसको मल्टीप्लाई करना होगा। किससे मल्टीप्लाई करें, जो भी हमारे एलसीएम वैल्यू है उसी से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर इसके नीचे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है तो रूट टू से रूट टू वाई को मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पर भी बिल्कुल सिंपल लॉजिक लगाना है हमें। अगर मैं रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, रूट टू मल्टीप्लाई में रूट टू करूंगा तो वो इक्वल होता है टू के। वही कॉन्सेप्ट है, रूट के अंदर टू मल्टीप्लाई में टू होगा तो एक टू इनमें से बाहर निकल के आ जाता है, पेयर में से एक वैल्यू बाहर निकल जाती है। तो रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू और वाई यहाँ पर as it is equals to में हो जाएगा जीरो। अब यहाँ पर एक सिंपल चीज देखनी है आपको, minus three y minus two y दोनों माइनस के हैं तो साइन माइनस का ही रहेगा, लेकिन ऐड हो जाते हैं। थ्री और टू ये हो जाएगा हमारा फाइव, इसके साथ में वाई भी आ जाएगा। Minus three y minus two y ये हो गए माइनस में, फाइव वाई इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा जीरो। जो भी हमारा रूट टू है ये डिवाइड में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में यहाँ पर रूट टू। अब यहाँ पर नेक्स्ट वाले स्टेप में होगा हमारा y इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा, देखो जीरो को रूट टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो ही हो जाता है, क्योंकि जीरो से किसी भी वैल्यू को मल्टीप्लाई करने पर जीरो ही हमें मिलता है। Y के साथ में माइनस का फाइव है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, कैसे है ये माइनस का फाइव है, मल्टीप्लाई में, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का फाइव है डिवाइड में। Y की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, जीरो अपॉन में फाइव है, जीरो के डिनोमिनेटर में कुछ भी दिया हो वैल्यू हमेशा जीरो ही मिलती है। ये हो गई गाइस हमारी y की वैल्यू। जैसे y की वैल्यू हमें मिली है, इस y की वैल्यू को फर्स्ट इक्वेशन में या फिर सेकंड इक्वेशन में y की जगह पर पुट कर देंगे और सोल्व करेंगे तो x की वैल्यू हमें मिल जाएगी। तो फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देता हूं y की जगह पर, फर्स्ट इक्वेशन को यहां पर लिख लेता हूं रूट टू एक्स, इसके बाद आ जाएगा प्लस में root three y equals to में आ जाएगा जीरो। इसमें जहां पर भी हमारा y है उसकी वैल्यू हमने जो जीरो फाइंड की है वो हमें पुट करनी है। तो यहां पर आ जाएगा हमारा रूट टू एक्स, इसके बाद यहां पर आ जाएगा हमारा प्लस में रूट थ्री वाई की जगह पर रखेंगे उसकी वैल्यू जीरो जो कि हमने फाइंड की है इक्वल्स टू में जीरो। जो रफ वर्क किया था एक्सप्लेन करने के लिए उसको रब करता हूं, आगे इसको सोल्व करेंगे यहां पर। तो हमारा रूट टू एक्स तो एज इट इज आएगा, प्लस का साइन एज इट इज आएगा, रूट थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी वैल्यू को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें जीरो ही मिलता है, इक्वल्स टू में भी जीरो है। अब यहां पर देखो रूट टू एक्स में जीरो ऐड करेंगे तो बिल्कुल सेम ही वैल्यू रहेगी, कोई भी इसमें चेंज नहीं आएगा, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा हमारा root two x equals to में जीरो, हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो x as it is equals to में हमारा जीरो, रूट टू एक्स के साथ में कैसे है मल्टीप्लाई में, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा यहां पर ये डिवाइड में। जैसे ही यहां पर जीरो के डिनोमिनेटर में कुछ भी हो तो जीरो ही होगा, बिल्कुल इसी तरह से जीरो के डिनोमिनेटर में कोई भी वैल्यू हो तो हमें जीरो ही मिलेगा, यानी कि x की वैल्यू भी हमारी जीरो हो जाएगी। जो भी क्वेश्चन नंबर वन के फिफ्थ वाले पार्ट में हमें पेयर ऑफ इक्वेशंस दिए गए हैं, यहां पर हमने क्या किया, x की वैल्यू जीरो फाइंड की और y की वैल्यू भी हमने जीरो फाइंड की। ये हो गया पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस के सॉल्यूशन फिफ्थ वाले पार्ट के लिए। अभी क्वेश्चन नंबर वन का क्या लास्ट पार्ट बचता है, सिक्स्थ वाला पार्ट, उसके लिए मूव करते हैं गाइज नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन के लास्ट यानी कि सिक्स वाले पार्ट पर आ जाते हैं। इसमें हमें दो इक्वेशन दी गई हैं, ऊपर वाली फर्स्ट, नीचे वाली सेकंड। फर्स्ट इक्वेशन से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर लिख दिया गया है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट है। बिल्कुल सिंपल, जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है थ्री एक्स अपॉन में टू माइनस में फाइव वाई अपॉन में थ्री इक्वल्स टू में माइनस का टू, ये इक्वेशन एज इट इज लिखेंगे। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई करने के लिए डिनोमिनेटर्स में जो भी हमारी वैल्यू है उनका हमें एलसीएम लेना होगा। टू और थ्री है, एलसीएम एक साइड में आप लेके देख सकते हैं, एलसीएम में हमें सिक्स मिलेगा। टू और थ्री का एलसीएम सिक्स आ गया है। अब ऊपर वाली जो वैल्यूज है ना उनमें चेंज होता है जब भी एलसीएम लिया जाता है, अगर नीचे वैल्यूज अलग-अलग हैं तो बिल्कुल इजी तरीका क्या होता है, क्रॉस में इस तरह से मल्टीप्लाई कर दो, थ्री को थ्री एक्स में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा नाइन एक्स माइनस का साइन एज इट इज, और जो भी हमारा टू है इसको इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे, टू को फाइव वाई में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टेन वाई इक्वल्स टू में हमारा माइनस का टू एज इट इज है। यहां पर हम x की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं इस वाली इक्वेशन से। x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो नाइन एक्स माइनस का टेन वाई हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में जो भी हमारे डिनोमिनेटर में सिक्स है डिवाइड में है, इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, सिक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस में ट्वेल्व। अब सिंपली हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो x हमारा एज इट इज यहीं पर रहेगा, x के अलावा जो कुछ भी है ना उसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे। माइनस का टेन वाई है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस का टेन वाई, इसके बाद ये वाला माइनस का ट्वेल्व जो है ये एज इट इज यहां पर लिखा जाएगा। इसके साथ ही हमने इसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर दिया, ये एज इट इज आ गया, अभी ये नाइन बचा है, नाइन को यहां पर x के साथ मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में नाइन है। जो भी हमारी ये x की वैल्यू आई है इस x की वैल्यू को हमें सेकंड इक्वेशन में पुट करेंगे, लेकिन उससे पहले सेकंड इक्वेशन को भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहां पर मैं लिखता हूं सेकंड इक्वेशन को, जो हमारी है x अपॉन में थ्री, इसके बाद प्लस में y अपॉन में टू आता है और इक्वल्स टू में आ जाता है थर्टीन अपॉन में सिक्स है। इक्वेशन को सिंप्लीफाई करना है तो क्या करेंगे, वही एलसीएम लेंगे, थ्री और टू है तो एलसीएम हमारा यहां पर आ जाएगा गाइस सिक्स है। ऊपर वाली वैल्यूज के लिए क्या करेंगे, क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे जैसे हमने यहां पर किया था। टू को x में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू एक्स, इसके बाद थ्री को क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, y के साथ, थ्री को y में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री वाई और इक्वल्स टू में हमारा थर्टीन अपॉन में सिक्स एज इट इज है। अब बिल्कुल सिंपल बात एक समझना, यहां पर डिनोमिनेटर में सिक्स है, यहां पर भी डिनोमिनेटर में सिक्स है, तो सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा, इक्वेशन बनेगी हमारी टू एक्स प्लस में आ जाएगा यहां पर थ्री वाई और इक्वल्स टू में आ जाएगा थर्टीन। जो भी हमारी ये इक्वेशन आई है इस इक्वेशन में x की जगह पर ये वाली x की वैल्यू पुट करेंगे तो यहां पर मैं लिख देता हूं, ये हो जाएगी हमारी गाइज थर्ड इक्वेशन है। अब यहां पर मैं लिखता हूं पुट x इक्वल्स टू में ten y minus twelve upon nine in equation third. Third वाली इक्वेशन में x की जगह पर ये वाली वैल्यू पुट करनी है तो ऊपर वाली इक्वेशन हमारी ये टू एज इट इज आ जाएगा। जो भी इसके साथ में x है इसकी जगह पर हम ये वाली वैल्यू पुट कर देंगे जो कि है हमारी यहाँ पर टेन, उसके बाद है y माइनस में है ट्वेल्व और डिनोमिनेटर में हमारा नाइन, ये x की जगह पर हमने रख दी। इसके अलावा जो भी हमारी इक्वेशन है प्लस का थ्री वाई और इक्वल्स टू में थर्टीन, ये एज इट इज यहाँ पर आ जाएगी। अब सिंपली यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, जो भी हमारी वैल्यूज है ना, सबसे पहले तो ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं और साथ ही एलसीएम भी ले लेते हैं। देखो थ्री वाई के नीचे कुछ भी नहीं है, डिनोमिनेटर में अकेली वैल्यू नाइन है, तो यहाँ पर एलसीएम हमारा नाइन ही हमें मिलेगा। ऊपर वाली वैल्यूज में क्या चेंजेस होंगे, देखो एलसीएम नाइन आया है, यहाँ पर नाइन है, तो इसके ऊपर वाली वैल्यूज में कोई भी चेंज नहीं होगा। अगर एलसीएम और ये वाली वैल्यूज सेम है तो ऊपर वाली वैल्यूज में कोई भी चेंज नहीं होगा। बस जो भी हमारा ये ब्रैकेट ओपन करने पर हमारा मल्टीप्लीकेशन होगा वो हमें परफॉर्म करना है। टू को टेन वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा गाइज ट्वेंटी वाई, देन टू को माइनस ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पर थ्री वाई के नीचे कुछ भी नहीं है, एलसीएम हमारा नाइन आया है, इस तरह से क्रॉस में इस वैल्यू को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। नाइन को थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा twenty seven y equals to में हमारा थर्टीन एज इट इज है। अब यहाँ पर गाइज सिंपली एक चीज हमें करनी है, जो भी y वाली टर्म्स हैं उनको जोड़ लेना है। ट्वेंटी वाई, ट्वेंटी सेवन वाई, तो ये हो जाएगा हमारा फोर्टी सेवन वाई इक्वल्स टू में हमारा आ जाएगा गाइज थर्टीन। नाइन यहाँ पर कैसे है गाइज, नाइन है यहाँ पर डिवाइड में, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा थर्टीन में मल्टीप्लाई का नाइन है। अभी हमारा माइनस का ट्वेंटी फोर है, इसको भी दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, माइनस का ट्वेंटी फोर है, दूसरी तरफ जाके हो जाएगा प्लस का ट्वेंटी फोर। यहां पर हमारा forty seven y as it is रहेगा, इक्वल्स टू में थर्टीन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा वन हंड्रेड सेवनटीन प्लस में ट्वेंटी फोर हमारा एज इट इज है। आगे इसको परफॉर्म करते हैं, सोल्व करते हैं। यहां पर फोर्टी सेवन वाई, यहां पर हमारा y आ जाएगा, इक्वल्स टू में हो जाएगा कितना वन हंड्रेड सेवनटीन प्लस में ट्वेंटी फोर करेंगे तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी वन। Y के साथ यहाँ पर फोर्टी सेवन कैसे है, मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा ये डिवाइड में फोर्टी सेवन। अब बिल्कुल सिंपल फोर्टी सेवन के टेबल में वन हंड्रेड फोर्टी वन कितने पर आता है, थ्री टाइम्स पर, यानी कि y की वैल्यू हमारी आ जाती है थ्री। जो भी हमारी ये y की वैल्यू आई है, इस y की वैल्यू को हम पुट करेंगे गाइज इस वाली इक्वेशन में x की वैल्यू फाइंड करने के लिए। तो इस इक्वेशन को यहां पर लिख लेता हूं, x हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में हमारा टेन आ जाएगा। जो भी हमारा ये y है ना, इसकी जगह पर हमें पुट करना है, अभी के लिए y ही लिख लेते हैं। तो यहां पर आ गया हमारा y माइनस में ट्वेल्व अपॉन में नाइन आ जाएगा। हम x एज इट इज लिखेंगे, x के अलावा जो भी हमारी y की वैल्यू होगी उसको पुट करेंगे। यहाँ पर आ जाएगा हमारा टेन, y की जगह पर पुट करेंगे y की वैल्यू थ्री जो हमने यहाँ पर फाइंड की है, थ्री हमने पुट कर दिया। इसके बाद माइनस का ट्वेल्व और डिनोमिनेटर में आ गया नाइन। x की वैल्यू क्या होगी, एक साइड गाइस मैं अपने आप को छोटा कर देता हूं, यहाँ पर जो भी हमारी वैल्यू है ना वो हमें फाइंड करनी है x के लिए, तो हम सोल्व करेंगे। X हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में 10 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 30 माइनस का 12 एज इट इज, डिनोमिनेटर में 9 आ जाएगा। X की वैल्यू क्या होगी, x इक्वल्स टू में 30 माइनस 12, 30 में से 12 को माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा 18, डिनोमिनेटर में 9 एज इट इज, 9 से 18 को कैंसिल कर सकते हैं कितने पर, 2 टाइम्स पर। X की वैल्यू हमें मिल जाती है 2। जो भी हमारे क्वेश्चन नंबर 1 के सिक्स्थ वाले पार्ट में पेयर ऑफ इक्वेशंस दिए गए हैं, इसमें x की वैल्यू हमें मिली है 2 और y की वैल्यू हमें मिली है गाइस 3। देख सकते हो दोनों वैल्यूज हमने यहाँ पर फाइंड कर ली हैं, तो ये हो जाएंगे सिक्स्थ वाले पार्ट के सॉल्यूशन वेरिएबल्स की वैल्यू। क्वेश्चन नंबर 1 के सिक्स्थ वाले पार्ट के साथ क्वेश्चन नंबर 1 भी हो जाता है कंप्लीट। अब क्वेश्चन नंबर 2 करना है, उसके लिए मूव करते हैं गाइस नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 2 आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 2 में दिया है solve two x plus three y equals to eleven and two x minus four y equals to minus twenty four and hence find the value of m for which y equals to m x plus में 3। क्वेश्चन नंबर 2 में हमें यहाँ पर पेयर ऑफ इक्वेशंस दी गई है, यहाँ पर इनको हमें सोल्व करना है। उसके बाद इस वाली कंडीशन के लिए हमें m की वैल्यू फाइंड करनी है। तो जो भी पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस हमें दी गई है, सबसे पहले इनको सोल्व करते हैं और वेरिएबल्स की वैल्यू फाइंड करते हैं। सॉल्यूशन में जो भी हमारी ये वाली इक्वेशन है सबसे पहले लिख लेंगे, ये वाली इक्वेशन उसके बाद लिख लेंगे। ऊपर वाली हो जाएगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन, नीचे वाली हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन। अब फर्स्ट इक्वेशन से सोल्व करना शुरू करेंगे तो यहां पर मैं लिखूंगा फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, जो भी फर्स्ट वाली इक्वेशन है वहां से किसी भी एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन को यहां पर लिख लेता हूं जो है टू एक्स प्लस में थ्री वाई इक्वल्स टू में 11। यहां पर क्या करता हूं मैं x की वैल्यू फाइंड कर लेता हूं। x हमारा एज इट इज यहां पर आ जाएगा, x के अलावा जो कुछ भी है दूसरी तरफ उसको शिफ्ट कर देंगे। दूसरी तरफ पहले से हमारे पास 11 है तो यहां पर आ जाएगा 11। इसके बाद ये वाला थ्री वाई है प्लस का दूसरी तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस का थ्री वाई, टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो 2 हो जाएगा यहां पर डिवाइड में। जो भी हमारी ये x की वैल्यू आई है इस x की वैल्यू को सेकंड वाली इक्वेशन में पुट करेंगे इस x की जगह पर। तो यहां पर मैं लिखता हूं put x equals to 11 minus three y upon two in equation second. Second वाली इक्वेशन में x की जगह पर हमें ये वाली वैल्यू पुट करेंगे तो सेकंड वाली इक्वेशन एज इट इज यहां पर लिख लेता हूं टू एक्स, इसके बाद माइनस का फोर वाई, देन आ जाएगा हमारा इक्वल्स टू में माइनस का ट्वेंटी फोर। टू हमारा एज इट इज आएगा, x की जगह पर हमें x की ये वाली वैल्यू पुट करनी है जो कि है यहां पर पुट करते हैं 11 माइनस में आ जाएगा थ्री वाई और डिनोमिनेटर में आएगा यहाँ पर टू, ब्रैकेट क्लोज करके माइनस का फोर वाई, देन आ जाएगा हमारा इक्वल्स टू में माइनस का ट्वेंटी फोर एज इट इज। अब यहाँ पर देखो ऊपर टू है नीचे टू है, टू से टू को कैंसिल कर देंगे, ब्रैकेट को ओपन करेंगे, 11 माइनस थ्री वाई ब्रैकेट ओपन होने पर एज इट इज आ जाएगा। इसके बाद माइनस का फोर वाई जो है ये भी एज इट इज आएगा और इक्वल्स टू में माइनस का 24 आ जाएगा। यहां से हम क्या करेंगे, जो भी हमारा y है उसकी वैल्यू फाइंड करेंगे। आगे इसको सोल्व करते हैं। यहां पर देखो minus three y minus four y दोनों माइनस के हैं तो साइन माइनस का ही रहेगा, लेकिन दोनों ऐड हो जाएंगे। थ्री और फोर ये हो जाएगा हमारा seven, minus three y minus four y ये हो जाएगा माइनस में सेवन वाई इक्वल्स टू में माइनस का twenty four as it is. Eleven अभी भी हमने नहीं लिखा है, कैलकुलेट नहीं किया है, प्लस का इलेवन है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का इलेवन। आगे सोल्व करेंगे तो जो भी हमारा y है वो एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में जो भी हमारी ये वाली वैल्यूज हैं इनको कैलकुलेट करेंगे। माइनस का 24 माइनस का 11 दोनों वैल्यूज माइनस की हैं तो साइन माइनस का ही रहेगा, लेकिन दोनों ऐड हो जाएंगी। 24 और 11 ऐड होने पर हो जाएगा गाइस 35 है। y के साथ यहाँ पर माइनस का 7 मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में माइनस का सेवन है। ऊपर भी माइनस का साइन है, नीचे भी माइनस का साइन है, माइनस साइन से माइनस साइन को कैंसिल कर देंगे। सेवन के टेबल में 35 आता है तो सेवन से 35 को भी कैंसिल कर देंगे फाइव टाइम्स पर। y की वैल्यू हमारी आ जाती है यहां पर फाइव। अब x की वैल्यू फाइंड करेंगे। x की वैल्यू फाइंड करने के लिए यहां पर इस वाली इक्वेशन में y की वैल्यू फाइव पुट कर देंगे y की जगह पर। तो ये वाली इक्वेशन एज इट इज यहां पर लिख लेता हूं, x इक्वल्स टू में इलेवन माइनस में थ्री वाई और अपॉन में आ जाएगा यहां पर टू। पुट करेंगे इसमें x हमारा as it is equals to में इलेवन माइनस में थ्री आ जाएगा। जो भी हमारा ये वाला y है इसकी जगह पर y की वैल्यू फाइव जो हमने फाइंड की है पुट कर देंगे और डिनोमिनेटर में जो भी हमारा टू है वो एज इट इज आ जाएगा। X से as it is equals to में इलेवन आ जाएगा, माइनस का साइन लगाएंगे, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्टीन, डिनोमिनेटर का two as it is. X की वैल्यू क्या होगी हमारी, x इक्वल्स टू में इलेवन में से फिफ्टीन को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करते हैं तो माइनस में हमें वैल्यू मिलती है और इनका डिफरेंस जो होगा वो यहां पर लिखा जाएगा। इलेवन और फिफ्टीन का डिफरेंस होता है फोर, डिनोमिनेटर में आ जाएगा टू, टू से फोर को कैंसिल कर सकते हैं टू टाइम्स पर। यहां पर जो माइनस का साइन है ये इसके साथ में एज इट इज रहेगा। x की वैल्यू आ जाती है हमारी टू। हमने क्या किया, जो भी क्वेश्चन नंबर टू में पेयर ऑफ इक्वेशंस दी गई थी इसमें हमने x की वैल्यू तो फाइंड कर ली है गाइज माइनस का टू और y की वैल्यू फाइंड कर ली है हमने यहां पर फाइव है। जो भी पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस हमें दी गई थी उनके सॉल्यूशन हमने फाइंड कर लिए हैं, लेकिन क्वेश्चन अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी हमें इसे m की वैल्यू भी फाइंड करनी है। M की वैल्यू फाइंड करने के लिए बहुत सिंपल, जो भी हमारी ये वाली इक्वेशन है एज इट इज यहां पर लिखेंगे y इक्वल्स टू में mx प्लस में थ्री। इसमें जो भी हमारा y है और यहां पर x है, इनकी वैल्यू हमें पता है, इन वैल्यूज को पुट करेंगे। Y की वैल्यू फाइव है, इस वाले y की जगह पर रख देते हैं फाइव इक्वल्स में m हमारा एज इट इज, x की वैल्यू माइनस में टू है तो इसे x की जगह पर रखते हैं माइनस का टू, उसके बाद प्लस का थ्री एज इट इज आ जाएगा। जो भी वैल्यूज थी y और x की वो हमने पुट कर दी है, तो सिर्फ m बचा है। M की वैल्यू यहां से फाइंड कर लेंगे सोल्व करके। थ्री यहां पर प्लस का है, इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का। इस तरफ पहले से हमारे पास फाइव है, प्लस का थ्री इस तरफ आगे हो गया माइनस का थ्री इक्वल्स टू में m माइनस में टू हमारा एज इट इज रहेगा। फाइव में से थ्री को माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा m, m के साथ में माइनस टू कैसे है मल्टीप्लाई में, इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू डिवाइड में। अब यहां पर देखो बिल्कुल सिंपल, ऊपर भी टू नीचे भी टू, टू से टू को कैंसिल कर देंगे वन टाइम पर, और ये वन कैसा होगा, माइनस का साइन भी है तो वन हो जाएगा हमारा माइनस का। जो भी m है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहां पर कुछ भी नहीं बचा है माइनस वन के अलावा, यही हो जाएगी m की वैल्यू माइनस में वन। क्वेश्चन नंबर टू में जो भी हमारा x और y है उसकी वैल्यू यहां पर हमने फाइंड की, ये आंसर हुआ, और m की वैल्यू माइनस में वन हमें मिली, ये हमारा आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर टू के जो भी वैल्यूज थी हमने फाइंड कर ली हैं, तो क्वेश्चन नंबर टू हुआ कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर थ्री बचा है, उसके लिए मूव करते हैं गाइस नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर थ्री आ जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया है form the pair of linear equations for the following problems and find their solution by substitution method. Question number three के कई सारे पार्ट्स हैं, हर एक पार्ट में हमें इक्वेशंस का पेयर बनाना है जो भी प्रॉब्लम दी होगी उसके लिए। उसके बाद लीनियर इक्वेशंस के हमें सॉल्यूशन भी फाइंड कर रहे हैं और सब्सटीट्यूशन मेथड का यूज करके। तो फर्स्ट वाले पार्ट में दिया है the difference between two numbers is twenty six and one number is three times the other, find them. Question number three के फर्स्ट वाले पार्ट में कहा गया है कि दो नंबर हैं, उनके बीच का डिफरेंस ट्वेंटी सिक्स है, एक नंबर दूसरे नंबर का तीन गुना यानी कि थ्री टाइम्स है। तो सोल्व कैसे करेंगे, जो भी नंबर्स हैं वो हमें फाइंड करने हैं। सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी चीजें हमें फाइंड करनी है उन्हीं को लेट कर लिया जाएगा। तो let the first number be x, second number be y. First number हमारा एक्स लेट कर लिया, सेकंड नंबर हमारा वाई हमने लेट कर लिया। अब कंडीशन पर आ जाते हैं। कहा क्या गया है कि difference between two number is twenty six, दोनों नंबर का जो डिफरेंस है ना वो ट्वेंटी सिक्स दिया गया है, यानी अगर इन दोनों का मैं डिफरेंस पता लगाऊंगा तो वो ट्वेंटी सिक्स मुझे मिलेगा। इजी इक्वेशन यहां से बन जाती है, एक नंबर में से दूसरे नंबर को माइनस करेंगे तो वो हो जाएगा ट्वेंटी 6 के इक्वल। डिफरेंस इसी तरह से तो पता लगाते हैं। ये हो जाएगी गाइस हमारी फर्स्ट इक्वेशन। अब जो भी हमारी ये फर्स्ट इक्वेशन है इसको एज इट इज रहने देंगे, सेकंड इक्वेशन बनाएंगे। One number is 3 times the other, एक नंबर दूसरे नंबर का 3 गुना है। अब हमने x में से y को माइनस किया है, इट मीन्स बड़ा नंबर तो x होगा, तभी तो डिफरेंस 26 आया है। तो हम क्या करेंगे, जो भी ये वाली कंडीशन है ना कि एक नंबर दूसरे नंबर का 3 गुना है, इसमें x हमारा बड़ा रहेगा। X जो है ना वो y का 3 गुना है। अगर हम y का 3 गुना करते हैं, 3 टाइम करते हैं, तो वो x के इक्वल हो जाता है। सिंपल कंडीशन हमने यहां पर यूज किया और सेकंड इक्वेशन अपनी बना ली। अब जो भी यहां पर x की वैल्यू 3y दी गई है, इस x की वैल्यू को फर्स्ट वाली इक्वेशन में x की जगह पर पुट करके हम y की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो यहां पर मैं लिखता हूं put x equals to 3y in equation first. बिल्कुल इजी क्वेश्चन है हमारा ये। x की वैल्यू 3y जो भी सेकंड इक्वेशन में है, इसको x की जगह पर पुट कर देंगे फर्स्ट वाली इक्वेशन में। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन को यहां पर मैं लिख लेता हूं x minus y equals to में 26 है। जो भी हमारा ये x है इसकी जगह पर इसकी वैल्यू 3y पुट कर देता हूं। x की जगह पर मैंने पुट कर दिया 3y, इसके अलावा माइनस का y इक्वल्स टू में 26 है, एज इट इज आ जाएंगे, कोई भी चेंज करने की जरूरत हमें नहीं है। अब आगे यहां पर देखोगे, इसको सोल्व करेंगे, 3y में से y को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 2y इक्वल्स टू में 26। अब y की वैल्यू क्या हो जाएगी, y इक्वल्स टू में 26 हो जाएगा, और जो भी हमारा ये 2y के साथ मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा गाइस डिवाइड में 2 से 26 को कैंसिल कर देंगे 13 टाइम्स पर y की वैल्यू हो जाएगी हमारी 13 है। Y की वैल्यू तो पता चल जाती है, अभी x की वैल्यू भी हमें फाइंड करनी है। X की वैल्यू फाइंड करने के लिए जो भी y की वैल्यू हमारी 13 आई है इसको सेकंड इक्वेशन में पुट कर देंगे y की जगह पर। तो यहां पर सेकंड इक्वेशन जो भी हमारी है x इक्वल्स टू में 3y, इसको एज इट इज मैंने लिखा। अब यहां पर हमारा x इक्वल्स टू में 3 आ गया, y की जगह पर मुझे क्या रखना है, जो भी y की वैल्यू हमारी मिली है जो कि है 13, तो यहां पर आ जाएगा 13। अब इसको सोल्व कर लेंगे, x इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा, 3 को 13 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा गाइस 39। बिल्कुल सिंपल, जो भी दो नंबर हमें फाइंड करने थे उनमें से एक नंबर 13 हो जाएगा, दूसरा नंबर हो जाएगा 39। सॉरी, फर्स्ट नंबर हमारा x है तो ये हो जाएगा 39 और सेकंड नंबर हमारा y है तो ये हो जाएगा 13। फाइनल एक लाइन यहां पर लिख देंगे। फर्स्ट नंबर जिसको हमने x सेलेक्ट किया था इसकी वैल्यू हमारी 39 आ गई है, और सेकंड नंबर जिसको हमने y लेट किया था इसकी वैल्यू हमने फाइंड की थी 13। क्वेश्चन नंबर 3 के फर्स्ट वाले पार्ट का ये हो जाता है सॉल्यूशन। सेकंड वाला पार्ट सोल्व करना है, अब हमें उसके लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर।
क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकंड वाला पार्ट आ जाता है। इसमें दिया है the larger of two supplementary angles exceeds the smaller by 18 degrees, find them. Question number three के सेकंड वाले पार्ट में सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, जो बड़े वाला एंगल है वो छोटे वाले एंगल से 18 डिग्री बड़ा है। हमें दोनों एंगल्स फाइंड करने हैं, छोटे वाला भी और बड़े वाला भी। तो सॉल्यूशन में जो भी हमें फाइंड करना होता है उसी को लेट किया जाता है। यहां पर हमने लेट किया है, let the larger angle be x and the smaller angle be y। जो बड़ा एंगल है वो एक्स लेट कर लिया, जो छोटा एंगल है उसको वाई लेट कर लिया। यही दो चीजें हमें फाइंड करनी है। अब कंडीशन पर आ जाओ। कंडीशन बिल्कुल सिंपल है, बड़ा एंगल छोटे एंगल से 18 डिग्री, मतलब कितना बड़ा है छोटे एंगल से 18 डिग्री बड़ा है। यानी कह सकते हैं कि दोनों एंगल्स का ये डिफरेंस हमें दिया गया है। अगर बड़े एंगल से छोटे एंगल को माइनस करेंगे तो 18 डिग्रीज हमें मिलेगा। तो बिल्कुल सिंपल है, बड़ा एंगल हमारा x है, छोटा एंगल हमारा y है। x में से y को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, डिफरेंस मिलेगा 18। फर्स्ट इक्वेशन बन गई बिल्कुल सिंपल। अब इसी तरह से हम सेकंड इक्वेशन बनाएंगे। सेकंड इक्वेशन का लॉजिक बिल्कुल सिंपल है। दोनों एंगल्स कैसे हैं, सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं। अगर सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं तो आपको पता होना चाहिए कि सप्लीमेंट्री एंगल्स का सम करने पर 180 डिग्री के इक्वल होता है। यानी कि अगर दोनों एंगल्स को मैं ऐड कर दूं, x और y हमारे दोनों एंगल्स हैं, दोनों को ऐड करूंगा तो ये इक्वल होगा 180 डिग्री के। ये हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन। और 180 क्यों होगा, क्योंकि सप्लीमेंट्री एंगल्स का सम, दोनों एंगल्स क्या हैं, सप्लीमेंट्री हैं, यानी कि इनका सम 180 ही होता है। दो इक्वेशन हमारी बन गई हैं। अब हम फर्स्ट इक्वेशन से इसको सोल्व करेंगे तो यहां पर आ जाएगा from equation first. First equation से मैं क्या करता हूं, जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है उसको यहां पर एज इट इज लिख लेता हूं, x minus y equals to में 18। जो भी हमारी वैल्यू है x की वो फाइंड कर लेते हैं। यहां पर हमारा x आ जाएगा इक्वल्स टू में 18 आ जाएगा, y कैसा है यहां पर माइनस का, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे हो जाएगा प्लस का y। जो भी हमारी ये x की वैल्यू आई है 18 प्लस में y, इस वैल्यू को सेकंड इक्वेशन में x की जगह पर पुट कर देना है। तो यहां पर लिखा जाएगा put x equals to 18 plus y in second equation. Second वाली इक्वेशन में ये वाली x की वैल्यू हमें पुट करनी है। तो सेकंड वाली वैल्यू को यहां पर लिख लेता हूं जो कि है हमारी x प्लस में y इक्वल्स टू में 180। यहां पर x की जगह पर मुझे 18 प्लस में y लिखना है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा 18 प्लस में y। इसके बाद यहां पर क्या होगा, 18 प्लस y ये वाला x की जगह पर आ गया। इसके बाद प्लस का y इक्वल्स टू में 180, ये हमारे एज इट इज आ जाएंगे। अब इसको सोल्व करना है, सोल्व करने के लिए इसको आ जाते हैं यहाँ पर 18 हमारा एज इट इज रहेगा। चलो 18 को दूसरी तरफ शिफ्ट कर देते हैं, यहाँ पर y प्लस में y, ये हो जाएगा हमारा टू वाई इक्वल्स टू में 180 आ जाएगा और यहाँ पर जो भी हमारा 18 है ये प्लस का है, दूसरी तरफ इसको शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का 18। इसको सोल्व करने से y की वैल्यू हमें मिल जाएगी। तो यहां पर आ जाएगा हमारा y इक्वल्स टू में 180 में से 18 को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 162। यहां पर y के साथ जो 2 मल्टीप्लाई में है उसको दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये चला जाएगा डिवाइड में। 2 से 162 को कैंसिल किया जा सकता है। 2 एट जा होता है 16, यहां पर बचेगा 2, तो 2 के टेबल में 2 आता है 1 टाइम पर। जो भी हमारा y है उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है 81। 81 तो हमें मिल गई। अभी हमें क्या करना है, x एंगल की वैल्यू भी फाइंड करनी है। X एंगल की वैल्यू फाइंड करने के लिए जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है ना, इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, या फिर ये वाली जो इक्वेशन है ना यहां पर पुट कर देते हैं। ठीक है, ये हमारी हो जाएगी गाइज थर्ड इक्वेशन। जो भी हमारी y की वैल्यू 81 आई है इसको थर्ड इक्वेशन में y की जगह पर पुट करते हैं। तो थर्ड इक्वेशन यहां पर लिखता हूं मैं, x इक्वल्स टू में 18 प्लस का y एज इट इज यहां पर आ जाएगा। अब वैल्यू पुट करेंगे, x इक्वल्स टू में 18 आ जाएगा, प्लस का साइन लगाएंगे, y की वैल्यू कितनी फाइंड की है हमने 81, तो यहां पर आ जाएगा हमारा 81। अब यहां पर सोल्व करेंगे, x एज इट इज, यहां पर हम सोल्व करना है, ऐड करना है, इन दोनों को ऐड करने पर हो जाएगा गाइज 99। जो भी हमारे दो एंगल्स थे, बड़ा वाला एंगल x, छोटा वाला एंगल y, दोनों की वैल्यू हमने फाइंड कर ली है। x 99 डिग्री आया है और y आया है 81। एक लाइन यहां पर लिख देंगे। लार्जर एंगल जिसको हमने x सेलेक्ट किया था इसकी वैल्यू 99 आ गई है, तो यहां पर आ जाएगा 99 और डिग्री का भी साइन हमें लगा देना है। स्मॉलर एंगल जिसको हमने लेट किया था y, इसकी वैल्यू मिली हमें 81, तो एंगल y हो जाएगा हमारा 81 डिग्री। यही हो जाएंगे सेकंड वाले पार्ट के हमारे आंसर से। सेकंड वाला पार्ट हुआ कंप्लीट। थर्ड वाले पार्ट को सोल्व करना है, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 3 का थर्ड वाला पार्ट आ जाता है। इसमें है the coach of a cricket team buys 7 bats and 6 balls for 3800। Later she buys 3 bats and 5 balls for 1750। Find the cost of each bat and each ball. एक क्रिकेट कोच हैं वो 7 बैट और 6 बॉल्स को खरीदती हैं 3800 रुपीज में। उसके बाद वो 3 बैट और 5 बॉल्स खरीदती हैं 1750 रुपीज में। हमें पता लगाना है कि हर एक बैट का कॉस्ट कितना है, हर एक बॉल का कॉस्ट कितना है। जो भी हमें फाइंड करना होता है उसी को सॉल्यूशन में हमें लेट करना होगा। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले मैं लिखता हूं let cost of one bat, एक बैट का कॉस्ट मान लेते हैं एक्स रुपीज होगा और कॉस्ट ऑफ वन बॉल भी, एक बॉल का कॉस्ट वाई रुपीज होगा। अब जो भी कंडीशन दी गई है उसके अकॉर्डिंग इक्वेशन बनानी पड़ेगी हमें। देखो एक बैट का कॉस्ट एक्स रुपीज है तो सेवन बैट का कितना हो जाएगा, सेवन एक्स हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल, यहां पर आ जाएगा हमारा सेवन एक्स। बिल्कुल इसी तरह से एक बॉल वाई रुपीज की है तो सेवन बॉल कितने की हो जाएंगी, यहां पर हो जाएंगी ये सिक्स वाई रुपीज की। तो इक्वल्स का साइन लगाएंगे, सेवन बैट और सिक्स बॉल्स कितने में आते हैं, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज में। तो इक्वल्स टू में आ जाएगा थ्री एट डबल जीरो यानी कि थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड। ये हमारी एक इक्वेशन बन गई। अब हमें पता है कि सब्सटीट्यूशन मेथड में हमें किसी एक वेरिएबल की वैल्यू तो फाइंड करनी होती है, तो यहीं पर हम वेरिएबल की वैल्यू भी फाइंड कर लेते हैं। वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करने के लिए x तो हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में हमारे पास क्या है थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड, सो थ्री एट डबल जीरो यहां पर हमारे पास पहले से है, सिक्स वाई प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का सिक्स वाई। देन यहां पर हमारा सेवन कैसे है, एक्स के साथ मल्टीप्लाई, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा डिवाइड में सेवन। ये होगी गाइज हमारी फर्स्ट इक्वेशन है। जो भी फर्स्ट इक्वेशन में x की वैल्यू आई है उसको सेकंड इक्वेशन में पुट करेंगे, x की जगह पर सेकंड इक्वेशन बनानी पड़ेगी हमें। एक बैट x रुपीज का है तो तीन बैट कितने के हो जाएंगे, थ्री एक्स के हो जाएंगे। इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, एक बॉल y रुपीज की है तो पांच बॉल कितने की हो जाएंगी, फाइव वाई की हो जाएंगी। इक्वल्स का साइन लगाएंगे, थ्री बैट फाइव बॉल्स कितने की आती हैं, वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी की, तो यहां पर आ जाएगा वन सेवन फाइव जीरो। ये होगी हमारी सेकंड इक्वेशन। जो भी हमारी सेकंड इक्वेशन है उसमें x की जगह पर हम ये वाली वैल्यू रख सकते हैं जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन में हमें मिली है। तो थ्री हमारा एज इट इज आएगा, सब्सटीट्यूशन मेथड हम अप्लाई कर रहे हैं, x की जगह पर हम ये वैल्यू सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, x की जगह पर आ जाएगा यहां पर थ्री हमारा एज इट इज आ गया, x की जगह पर आ जाएगा थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड माइनस में सिक्स वाई और अपॉन में आ जाएगा सेवन। ये हमने x की जगह पर, इस वाले x की जगह पर वैल्यू पुट कर दी है। x की वैल्यू कहां से ली हमने, फर्स्ट वाली इक्वेशन से। इसके बाद वाली जो भी हमारी ये वैल्यूज हैं प्लस का फाइव वाई और जो भी हमारा इक्वल्स टू में वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी है, ये एज इट इज आ जाएंगे। अब हमें करनी है कैलकुलेशन। थ्री को थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड। उसके बाद माइनस का साइन लगाएंगे, थ्री को सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा एटीन वाई, डिनोमिनेटर में हमारा सेवन एज इट इज रहेगा। इसके बाद जो भी हमारी ये वाली वैल्यूज हैं प्लस का फाइव वाई और इक्वल्स टू में वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी, ये एज इट इज आ जाएंगी। अब हमें क्या करना होगा, फाइव के डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है, अपनी तरफ से वन रख सकते हैं, वन रख लिया। सेवन और वन जो भी डिनोमिनेटर वाली वैल्यूज हैं इनका हमें एलसीएम लेना होगा। सेवन और वन का एलसीएम लेने पर हमें सेवन ही मिलेगा। ऊपर वाली वैल्यूज क्या होंगी ये इंपॉर्टेंट है।
अगर सेवन हमारा एलसीएम आया है, यहाँ पर भी सेवन है, तो इसके ऊपर जो भी वैल्यूज हैं उनमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, यानी कि ऊपर हमारा 11,400 और माइनस का 18y एज इट इज आ जाएगा। यहाँ पर हमें चेंज करना पड़ेगा क्योंकि इसके नीचे है वन, यहाँ पर हमारा एलसीएम सेवन आया है, वन को सेवन बनाने के लिए हमें इसे सेवन से मल्टीप्लाई करना होगा। नीचे अगर सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी सेवन से मल्टीप्लाई करना होता है। सिंपल एलसीएम का रूल मैंने आपको बताया है। यहाँ पर इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई कर सकते हो। सेवन को फाइव वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी फाइव वाई और इक्वल्स टू में वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी हमारा एज इट इज है। अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो यहाँ पर परफॉर्म करेंगे। नेक्स्ट वाले स्टेप में 11,400, ये तो एज इट इज लिख दो, 11,400 आ गया। उसके बाद एक मिनट, 11,400 नहीं लिखते हैं, पहले जो y वाली वैल्यूज है ना उनको पहले देखते हैं। थर्टी फाइव वाई है तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा थर्टी फाइव वाई। उसके बाद y वाली कौन सी टर्म है, एटीन वाई, माइनस का एटीन वाई है तो माइनस का एटीन वाई आ गया, इक्वल्स का साइन लगा लेते हैं। यहाँ पर सेवन कैसे है, डिवाइड में है, इस तरफ भेजेंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में। सेवन को 1750 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 12,250। इसके अलावा हमारा अभी क्या बचा है, 11,400। यहाँ पर ये प्लस का है, दूसरी तरफ इसको शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का 11,400। अब यहाँ पर देखो 35y में से 18y को माइनस करना है तो ये हो जाएगा हमारा गाइस 17y इक्वल्स टू में 12,250 में से 11,400 को माइनस करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी एट थाउजेंड, सॉरी, एट हंड्रेड फिफ्टी। यहाँ पर अब y की वैल्यू हमें इजीली मिल सकती है। कैसे मिलेगी, y हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में 850 हमारा आ जाएगा। जो भी 17y के साथ मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा डिवाइड में। 17 के टेबल में 85 आता है 5 टाइम्स पर, तो 17 फाइव ज़ा 85 है, एक जीरो जो बची है इसी 5 के पीछे चिपका देनी है। Y हमने लेट किया था एक बॉल का कॉस्ट जो हमें मिल जाता है 50 रुपीज, लेकिन अभी एक बैट का कॉस्ट भी हमें फाइंड करना है। बैट का कॉस्ट फाइंड करने के लिए जो भी फर्स्ट इक्वेशन है इसमें y की वैल्यू जो हमने फाइंड की है ये पुट कर देंगे। तो ये है हमारी first equation as it is, यहां पर लिख लेता हूं। X इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा थ्री एट डबल जीरो माइनस में सिक्स वाई और डिनोमिनेटर में आ जाएगा सेवन। X हमारा as it is equals to में 3800 आ जाएगा, माइनस में 6 आ जाएगा। Y की जगह पर मुझे क्या रखना है, जो भी वैल्यू यहाँ पर y की हमने फाइंड की है 50, सो y की जगह पर मैंने पुट किया 50। इसके बाद डिनोमिनेटर में 7 एज इट इज। अब कैलकुलेशन करनी है, x इक्वल्स टू में 3800 आ जाएगा, माइनस का साइन लगा लेंगे, 6 को 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 300 और डिनोमिनेटर में 7 हमारा एज इट इज है। अब इसको सोल्व करेंगे तो x की वैल्यू क्या होगी, x इक्वल्स टू में 3800 में से 300 को माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा 3500, डिनोमिनेटर में आ जाएगा 7, 7 के टेबल में 35 आता है तो 7 से थ्री फाइव, 3500 को कैंसिल कर सकते हैं, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, दो जीरो जो बची हैं इसके पीछे लगा देंगे, जो भी x है उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है 500। x की वैल्यू 500, y की वैल्यू 50, दोनों वैल्यूज हमने फाइंड कर ली हैं। x हमने लेट किया था कॉस्ट ऑफ बैट, y हमने लेट किया था कॉस्ट ऑफ बॉल, तो एक लाइन यहां पर लिख देंगे कॉस्ट ऑफ वन बैट जिसको हमने एक्स लेट किया था, वैल्यू हमें मिली यहां पर 500, ये हो गया हमारा बैट का कॉस्ट। और कॉस्ट ऑफ वन बॉल जिसको हमने वाई लेट किया था इसकी वैल्यू मिली हमें 50, तो यहां पर आ जाएगा हमारा 50। क्वेश्चन नंबर 3 के थर्ड वाले पार्ट में एक बैट का कॉस्ट 500 हो जाएगा और एक बॉल का कॉस्ट हो जाएगा 50 रुपीज, ये हो जाएगा थर्ड वाले पार्ट के आंसर्स। थर्ड वाला पार्ट हुआ कंप्लीट, अभी फोर्थ वाला पार्ट बचा है, उसको सोल्व करने के लिए चलते हैं अगले पेज पर। क्वेश्चन नंबर 3 के फोर्थ वाले पार्ट पर आ जाते हैं। फोर्थ वाले पार्ट में दिया है the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charge for the distance covered. For a distance of 10 kilometre the charge paid is 105 and for a journey of 15 kilometre the charge paid is 155 है। What are the fixed charges and the charges per kilometre? How much does a person have to pay for travelling a distance of 25 kilometre? Question number 3 के फोर्थ वाले पार्ट में कहा गया है कि जो भी एक शहर है उसमें एक टैक्सी है, टैक्सी के दो तरह के चार्जेस हैं, एक तो फिक्स चार्ज है और एक होता है जितना डिस्टेंस वो कवर करती है उसके अकॉर्डिंग चार्ज लिया जाता है, यानी कि पर किलोमीटर, हर एक किलोमीटर के हिसाब से चार्ज बनाया जाता है। दूसरे वाला एक फिक्स चार्ज, एक चार्ज पर किलोमीटर होता है। अब अगर किसी को 10 किलोमीटर टैक्सी में जाना है तो उसको 105 रुपये पे करने पड़ते हैं, और अगर किसी को 15 किलोमीटर जाना है तो उसको पे करने पड़ते हैं 155 रुपये। हमें पता लगाना है कि टैक्सी का फिक्स चार्ज कितना है और पर किलोमीटर का चार्ज कितना है। ये पता लगाने के बाद हमें ये भी पता करना है कि अगर किसी व्यक्ति को, अगर किसी पर्सन को 25 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करना है टैक्सी में तो उसको कितना पे करना पड़ेगा। तो सॉल्यूशन में जो भी चीज़ें फाइंड करनी है उसी को लेट किया जाएगा। हमें फिक्स चार्ज और चार्ज पर किलोमीटर फाइंड करना है तो इसी को लेट करेंगे। लेट फिक्स चार्ज भी मान लेते हैं, फिक्स चार्ज हो जाएगा x and charge per kilometre भी, और जो पर किलोमीटर का चार्ज है वो हो जाएगा वाई। यही दो चीजें हमें फाइंड करनी है। अब कंडीशन के अकॉर्डिंग इक्वेशन बना लेते हैं। देखो पहले वाली कंडीशन क्या है कि 10 किलोमीटर जाता है तो उसे 105।
रुपए देने पड़ते हैं। देखो गाइज, अगर टैक्सी वो बुक करेगा तो एक फिक्स चार्ज लग जाएगा, फिक्स चार्ज एक्स हो जाएगा। इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, एक किलोमीटर वाई है तो 10 किलोमीटर का कितना पैसा देना पड़ेगा, एक किलोमीटर का वाई रुपी चार्ज होता है तो 10 किलोमीटर का हो जाएगा यहाँ पर दस वाई यानी कि टेन वाई। दोनों फिक्स चार्ज और चार्ज पर किलोमीटर पूरा ऐड होने पर हो जाता है 105, तो इक्वल्स टू में आ जाएगा यहाँ पर 105। ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। अब इस इक्वेशन को हमें सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व करेंगे तो जो भी हमारा एक्स वेरिएबल है इसकी वैल्यू भी फाइंड कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा एक्स एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में आ जाएगा 105। जो भी हमारा यहाँ पर टेन वाई है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का टेन वाई। ये हो जाएगी गाइज हमारी फर्स्ट इक्वेशन है। फर्स्ट इक्वेशन बना ली। अब सेकंड इक्वेशन बनाने के लिए हमें कंडीशन दी है कि 15 किलोमीटर अगर कोई ट्रैवल करता है तो उसे 155 रुपीज पे करने होते हैं। जब भी वो बुक करेगा एक तो फिक्स चार्ज एक्स लग जाएगा, इसके बाद उसे 15 किलोमीटर, एक किलोमीटर का चार्ज वाई है तो 15 किलोमीटर का कितना हो जाएगा 15 वाई इक्वल्स टू में टोटल चार्ज कितना हो जाता है, फिक्स चार्ज और 15 किलोमीटर का चार्ज मिला करके हो जाता है 155। ये हो गई हमारी गाइस सेकंड इक्वेशन। अब फर्स्ट इक्वेशन में जो भी हमारी x की वैल्यू है 105 माइनस में 10y, इसको सेकंड इक्वेशन में x की जगह पर पुट कर देंगे और वैल्यूज फाइंड कर लेंगे। बिल्कुल सिंपल है, यहां पर मैं लिखता हूं put x equals to 105 minus 10y in equation second. Second वाले इक्वेशन में x की जगह पर ये वाली वैल्यू पुट कर देंगे जो हमें फर्स्ट इक्वेशन में मिली है। तो ये हमारा सेकंड इक्वेशन वाला x है, x की जगह पर हम रखेंगे, x की जगह पर डायरेक्ट वैल्यू पुट करता हूं 105 माइनस में 10y हो जाएगा। इसके बाद x की जगह पर ये वैल्यू पुट कर दी, यहां पर है हमारा 15y, ये हमारा एज इट इज आ जाएगा। तो यहां पर लिखेंगे प्लस का 15y और इक्वल्स टू में सेकंड इक्वेशन के अकॉर्डिंग 155 आ जाएगा। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे, बिल्कुल सिंपल है। प्लस वाली वैल्यू पहले लिखेंगे, पहले y वाली जो टर्म्स हैं इनको कैलकुलेट करते हैं। ये हमारा 15y है तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा गाइज 15y, इसके बाद माइनस का 10y आ जाएगा, देन इक्वल्स टू में हमारे पास 155 है, यहाँ पर कितना है 105 प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का 105 है। यहाँ पर सिंपली 15y में से 10y को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा गाइज 5y इक्वल्स टू में 155 में से 105 को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 50। हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है। y की वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, y तो हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में 50 भी हमारा एज इट इज आ जाएगा। जो भी 5y के साथ मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो हो जाएगा ये डिवाइड में। 5 से 50 को कैंसिल करेंगे गाइज 10 टाइम्स पर y की वैल्यू आ जाती है हमारी 10। Y की वैल्यू फाइंड करने के बाद अब हमें x की वैल्यू भी फाइंड करनी पड़ेगी। X की वैल्यू के लिए यूज करेंगे हम फर्स्ट इक्वेशन को। तो यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन जो भी हमारी आई है उसको एज इट इज लिख लेते हैं। X प्लस में 105 माइनस में, सॉरी x प्लस का साइन नहीं आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो इक्वल्स का साइन है, तो इस प्लस के साइन को हटा के इक्वल्स का साइन लगा देता हूँ। 105 माइनस में आ जाएगा 10 y। इसमें क्या करना है हमें x as it is equals to में 105 माइनस में यहाँ पर 10 आ जाएगा। जो भी हमारा ये y है इसकी जगह पर y की वैल्यू जो भी हमें मिली है 10 वो हमें पुट कर देनी है। तो यहाँ पर आ जाएगा y की जगह पर 10। सोल्व करेंगे x इक्वल्स टू में 105 माइनस में 10 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज 100। अब बिल्कुल सिंपल जो भी हमारा x है उसकी वैल्यू क्या मिलेगी, 105 में से 100 को माइनस करेंगे तो वैल्यू हो जाएगी हमारी 5 है। X की वैल्यू 5 मिल गई, y की वैल्यू हमें 10 मिल गई। बिल्कुल सिंपल जो भी हमारा फिक्स चार्ज हमने लेट किया था x, उसकी वैल्यू 5 रुपये आ गई है, 5 रुपये फिक्स चार्ज है। और y हमने लेट किया था पर किलोमीटर का चार्ज जिसकी वैल्यू हमें 10 मिल जाती है, यानी कि हर किलोमीटर का चार्ज होता है 10 रुपीज। तो यहां पर लिख देंगे फिक्स चार्ज जिसको हमने एक्सेलेट किया था उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है गाइज 5। बिल्कुल इसी तरह से जो चार्ज पर किलोमीटर है उसको हमने लेट किया है यहाँ पर y, इसकी वैल्यू हमें मिलती है 10। 5 रुपए फिक्स चार्ज है और 10 रुपए चार्ज है हर एक किलोमीटर के लिए। ये तो हमने फाइंड कर लिया है। अब अगर किसी को टैक्सी में 25 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करना है तो उसको कितना पे करना पड़ेगा ये हमें बताना है। ये वाला जो हमारी प्रॉब्लम है का लास्ट वाला पार्ट है, इसके लिए हमें इक्वेशन बनानी होगी। बिल्कुल सिंपल बताता हूं आपको। देखो सबसे पहले तो टैक्सी बुक करते ही एक्स रुपए उसका चार्ज लग जाएगा, फिक्स चार्ज लग जाएगा। उसके बाद प्लस का साइन लगा लेते हैं। एक किलोमीटर चलने के लिए उसको वाई रुपीज पे करना होगा, तो 25 किलोमीटर चलने के लिए कितना करना होगा, 25 वाई पे करना होगा उसको, ठीक है। तो इक्वल्स का साइन लगा लेंगे, इसमें वैल्यू पुट करेंगे। सबसे पहले तो इक्वल्स का साइन बाद में लगाएंगे। देखो गाइज यहाँ पर हमारा x जो है ना, इसकी वैल्यू हम पता कर चुके हैं, x की वैल्यू 5 है, तो x की जगह पर 5 पुट करेंगे, प्लस का साइन लगाएंगे, 25 आ जाएगा। उसके बाद जो भी हमारा y है इसकी वैल्यू भी हमें पता है 10 हमने फाइंड कर ली है, तो यहाँ पर y की जगह पर आ जाएगा 10। अब इक्वल्स का साइन लगाएंगे, इसको सोल्व करेंगे, यहाँ पर हमारा 5 एज इट इज प्लस का साइन लगा लेंगे, 25 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 250, 5 प्लस में 250 ये हो जाएगा हमारा 250 फाइव है, यानी कि जो भी एक किलोमीटर सॉरी पच्चीस किलोमीटर है, एक किलोमीटर का चार्ज होता है दस रुपये और पच्चीस किलोमीटर अगर किसी को ट्रैवल करना है तो उसको चार्ज देना होगा टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज। एक लाइन यहां पर लिख देता हूं लास्ट में यहीं पर, चार्ज फॉर ट्वेंटी फाइव किलोमीटर, पच्चीस किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए जो चार्ज है वो कितना देना होगा टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज यहां पर हमने फाइंड कर लिया है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री के फोर्थ वाले पार्ट में हमने तीन चीज फाइंड कर ली हैं। जो भी फिक्स चार्ज है पांच रुपये होगा, पर किलोमीटर का चार्ज दस रुपये होगा और पच्चीस किलोमीटर अगर किसी को जाना है तो उसको पे करने होंगे टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज। पर थ्री के फोर्थ वाले पार्ट हो जाता है यहीं पर कंप्लीट। फिफ्थ वाला पार्ट सोल्व करना है, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर थ्री के फिफ्थ वाले पार्ट पर आ जाते हैं। इसमें दिया है a fraction become nine upon eleven if two is added to both the numerator and the denominator, if three is added to both the numerator and denominator it become five upon six, find the fraction. एक फ्रैक्शन है गाइज, अगर उसमें टू ऐड कर दिया जाए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों जगह पर तो वो नाइन अपॉन इलेवन हो जाता है। अगर उसी फ्रैक्शन में ऊपर और नीचे यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में थ्री ऐड कर दिया जाए तो वो फाइव अपॉन सिक्स हो जाता है। हमें फ्रैक्शन फाइंड करना है। फ्रैक्शन में ऊपर न्यूमरेटर होता है, नीचे डिनोमिनेटर होता है। अगर हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर पता कर देंगे तो फ्रैक्शन इजीली हम बना सकते हैं। सॉल्यूशन में हमें क्या करना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर फाइंड करना है। तो सबसे पहले यही लेट करेंगे, let the numerator be x and denominator be y. जो भी हमारा न्यूमरेटर है वो एक्स हो जाएगा, डिनोमिनेटर वाई हो जाएगा। अब कंडीशन के अकॉर्डिंग हम अपनी इक्वेशंस बना लेंगे। हमारा x क्या है, न्यूमरेटर y है, डिनोमिनेटर यानी कि फ्रैक्शन होगा हमारा x अपॉन में y। अब कंडीशन क्या दी गई है कि ऊपर और नीचे यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम टू ऐड करेंगे। ऊपर भी टू ऐड कर देते हैं और डिनोमिनेटर में भी टू ऐड कर देते हैं, तो जो फ्रैक्शन है वो क्या हो जाता है, नाइन अपॉन इलेवन हो जाता है, यानी कि इक्वल्स टू में आ जाएगा नाइन अपॉन में इलेवन है। इसको सोल्व करके हम इक्वेशन अपनी बना लेंगे। सोल्व कैसे करेंगे, क्रॉस में इस तरह से मल्टीप्लाई कर दो, इलेवन को ऊपर वाली वैल्यूज में मल्टीप्लाई कर दो, इलेवन को x प्लस टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन को x में मल्टीप्लाई करने पर ये हो जाएगा हमारा इलेवन एक्स। इसके बाद इलेवन को टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा गाइज ट्वेंटी टू, इक्वल्स का साइन लगाएंगे, जो भी y प्लस टू है इसको इधर नाइन में मल्टीप्लाई कर देंगे, y को नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा नाइन वाई। देन हमारा जो भी टू है इसको नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा नाइन टू ज़ा एटीन। अब सिंपली जो भी हमारी इक्वेशन है इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। देखो गाइज इलेवन एक्स हमारा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा नाइन वाई, देन आ जाएगा प्लस का eighteen as it is, twenty two कैसा है प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का 22। आगे इसको सोल्व करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर x इक्वल्स टू में नाइन वाई। इसके बाद में हमें क्या करना है, 18 में से 22 को माइनस करना है, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करेंगे तो साइन हो जाएगा माइनस का, 18 और 22 का डिफरेंस होता है 4, तो यहाँ पर 4 आ जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर x के साथ 11 कैसे है, मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा यहाँ पर डिवाइड में, ये हो जाएगी गाइज हमारी फर्स्ट इक्वेशन जिसमें हमें x की वैल्यू यहाँ पर हमने फाइंड कर ली है। एक कंडीशन से यहाँ पर हमने फर्स्ट इक्वेशन बना ली है। अब सेकंड वाली कंडीशन पर आएंगे। अगर जो भी फ्रैक्शन है उसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में 3 ऐड करते हैं तो वो फाइव अपॉन सिक्स हो जाता है। सो हमारा फ्रैक्शन क्या बनता है, न्यूमरेटर हमारा x है, डिनोमिनेटर हमारा y है। अगर ऊपर न्यूमरेटर में भी 3 ऐड कर दें और डिनोमिनेटर में भी 3 यानी कि 3 ऐड कर दें तो ये इक्वल क्या हो जाता है फाइव अपॉन सिक्स के। तो यहां पर आ जाएगा इक्वल्स टू में फाइव अपॉन सिक्स। बिल्कुल जैसे यहां पर हमने किया था क्रॉस में मल्टीप्लाई, यहां पर भी क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे। 6 को x प्लस थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे, सबसे पहले 6 को x में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स एक्स, उसके बाद प्लस का साइन लगा लेंगे। 6 को 3 में ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 18, उसके बाद इक्वल्स का साइन लगाएंगे। यहाँ पर y प्लस थ्री है, इसको इधर 5 में मल्टीप्लाई करेंगे, y को 5 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फाइव वाई। देन हमारा जो भी 3 है इसको 5 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 15। जो भी यहाँ पर हमारी टर्म्स आई हैं इनको अब सिंप्लीफाई कर लेंगे। सिंप्लीफाई करने का मतलब होगा सिक्स एक्स हमारा एज इट इज आ जाएगा, यहाँ पर फाइव वाई प्लस का है इस तरफ लेकर आएंगे तो हो जाएगा माइनस का फाइव वाई और इक्वल्स टू में हमारा 15 एज इट इज आ जाएगा। 18 यहाँ पर प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का 18। जो हमारी सेकंड इक्वेशन है वो क्या बनेगी गाइस, सिक्स एक्स माइनस में फाइव वाई, ये तो आ जाएंगे हमारे एज इट इज। इसके बाद इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। यहाँ पर क्या होगा, 15 में से 18 को माइनस करना है, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस कर रहे हैं तो माइनस का साइन लगेगा और इन दोनों का डिफरेंस कितना है, 3 का है, तो यहाँ पर आ जाएगा 3। ये हो जाएगी गाइस हमारी सेकंड इक्वेशन। अब हम करेंगे क्या, जो भी हमारी सेकंड इक्वेशन है इसमें x की जगह पर ये वाली वैल्यू पुट कर देंगे जिसको हमने फर्स्ट इक्वेशन में फाइंड किया है। बिल्कुल सिंपल चीज करना है, सब्सटीट्यूट वैल्यू हमें कर देनी है x की। तो यहां पर मैं लिखूंगा उसके लिए Put x equals to में nine y minus four upon में eleven in equation second. Second वाली इक्वेशन में इस x की जगह पर हमें ये वैल्यू पुट कर देनी है। तो सेकंड इक्वेशन में जो भी हमारा ये वाला सिक्स है ये एज इट इज आ जाएगा। इस सिक्स के साथ में जो भी हमारा ये x है इसकी जगह पर ये वैल्यू हमें सब्सटीट्यूट करनी है। तो इसे x की जगह पर हम वैल्यू पुट कर देंगे जो भी हमें पुट करनी है, नाइन वाई माइनस में फोर और इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा इलेवन, ब्रैकेट क्लोज करेंगे। इसके आगे वाली जो वैल्यूज हैं ये एज इट इज यहाँ पर आ जाएंगी, माइनस का फाइव वाई और इक्वल्स टू में माइनस थ्री। वैल्यू पुट करने के बाद अब इसको सोल्व करेंगे। सोल्व करना बिल्कुल सिंपल रहेगा हमारे लिए। जो भी ब्रैकेट है इसको ओपन किया जाएगा, सिक्स को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, वाई हमारा एज इट इज रहेगा, माइनस का साइन लगा लेंगे, सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा गाइस ट्वेंटी फोर, डिनोमिनेटर में हमारा इलेवन एज इट इज, माइनस का फाइव वाई एज इट इज और इक्वल्स टू में माइनस का थ्री भी एज इट इज आ जाएगा। अब यहां पर एक बात ध्यान देनी है कि फाइव वाई के डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो अपनी तरफ से वन हम लगा सकते हैं। जब अपनी तरफ से वन लगा लेंगे तो यहां पर भी डिनोमिनेटर है और यहां पर भी डिनोमिनेटर है, इलेवन और वन इन दोनों का हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम लेने के बाद ऊपर वाली वैल्यूज में चेंज आएगा, इलेवन और वन का एलसीएम लेंगे तो इलेवन ही आएगा। अब यहाँ पर एलसीएम इलेवन है और यहाँ पर डिनोमिनेटर में इलेवन है तो ऊपर वाली वैल्यूज में कोई भी चेंज नहीं आएगा। ऊपर वाली वैल्यूज फिफ्टी फोर वाई माइनस में ट्वेंटी फोर एज इट इज रहेंगी, लेकिन यहाँ पर हमें चेंज करना पड़ेगा, माइनस का साइन एज इट इज आएगा। यहाँ पर देखो फाइव वाई के नीचे वन है, इस वन को हमें इस एलसीएम के इक्वल करना है, वन को इलेवन करना, करना है तो इसको इलेवन से मल्टीप्लाई करना होगा, ऊपर वाली वैल्यू को भी इलेवन से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फाइव वाई को इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव वाई, इसके बाद इक्वल्स टू में माइनस का थ्री एज इट इज है। आगे इसको सोल्व करेंगे, यहां पर देखो फिफ्टी फोर वाई है, यहां पर माइनस फिफ्टी फाइव वाई है, इनको इकट्ठा लिखेंगे फिफ्टी फोर वाई, इसके बाद माइनस का फिफ्टी फाइव वाई है, इसके बाद इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। यहां पर देखो गाइज इलेवन डिवाइड में है, दूसरी तरफ जाएगा तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, इलेवन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, ये प्लस में है ये माइनस में है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। इलेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज थर्टी थ्री, इसके बाद यहां पर माइनस का ट्वेंटी फोर है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस का ट्वेंटी फोर। यहां पर बिल्कुल सिंपली फिफ्टी फोर वाई में से फिफ्टी फाइव वाई को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करते हैं तो साइन लगेगा माइनस का, और इनका डिफरेंस हमें देखना है। फिफ्टी फाइव वाई और फिफ्टी फोर वाई का डिफरेंस सिर्फ एक वाई का है, तो यहां पर अकेला वाई आ जाएगा, इक्वल्स का साइन लगाएंगे, ट्वेंटी फोर प्लस का है, पहले ट्वेंटी फोर लिखा जाएगा, माइनस का थर्टी थ्री उसके बाद लिखा जाएगा, माइनस वाई यहां पर as it is equals to में ट्वेंटी फोर में से थर्टी थ्री को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करते हैं तो साइन आएगा माइनस का। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, ये डिफरेंस है गाइज नाइन का। अब यहाँ पर देखो इधर भी माइनस का साइन है, इधर भी माइनस का साइन है, तो माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, y की वैल्यू हमें मिल जाएगी नाइन। जो भी हमारी y की वैल्यू मिली है, इस y की वैल्यू को यूज करेंगे हम x की वैल्यू फाइंड करने के लिए। देखो फर्स्ट इक्वेशन है हमारी, ये इक्वेशन एज इट इज यहाँ पर लिख लेते हैं, x इक्वल्स टू में नाइन वाई माइनस में फोर अपॉन में इलेवन। इस इक्वेशन में जो भी हमारा ये y है, इस y की जगह पर जो भी वैल्यू हमने फाइंड की है वो हम पुट कर देंगे, तो हमारा x एज इट इज रहेगा इक्वल्स टू में नाइन वाई की जगह पर भी हम वैल्यू पुट करेंगे जो यहाँ पर हमने फाइंड की है, जो कि नाइन ही है, तो यहाँ पर आ जाएगा नाइन, इसके बाद माइनस का फोर एज इट इज और डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारा इलेवन। यहाँ पर आ जाएगा हमारा x इक्वल्स टू में नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा एटी वन, एटी वन के बाद माइनस का फोर है एज इट इज आएगा और डिनोमिनेटर में आ जाएगा इलेवन। एटी वन में से फोर को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी सेवन, डिनोमिनेटर में आ जाएगा इलेवन, इलेवन के टेबल में सेवेंटी सेवन आता है, सेवन टाइम्स पर कैंसिल कर देंगे, एक्स की वैल्यू हमें मिलेगी सेवन। जो भी फ्रैक्शन है वो क्या होगा, देखो गाइज न्यूमरेटर हमने एक्स लेट किया था जिसकी वैल्यू हमें सेवन मिल गई और डिनोमिनेटर हमने वाई लेट किया था जिसकी वैल्यू हमें नाइन मिल गई। तो यहां पर लिखेंगे therefore the fraction will be, जो भी हमारा फ्रैक्शन है वो क्या बनेगा, फ्रैक्शन के न्यूमरेटर यानी कि ऊपर वाली साइड आ जाएगा हमारा x जो कि हमने सेवन फाइंड किया है और नीचे की तरफ आ जाएगा y जो कि हमने यहां पर नाइन फाइंड किया है। ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री के फिफ्थ वाले पार्ट का आंसर। इसी आंसर के साथ फिफ्थ वाला पार्ट हो जाता है कंप्लीट। अभी क्वेश्चन नंबर थ्री का लास्ट पार्ट बचा है, उसको सोल्व करेंगे, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर थ्री का लास्ट यानी कि सिक्स्थ वाला पार्ट फाइनली हमारे सामने है। इसमें दिया है five year hence the age of Jacob will be three times that of his son. Five years ago Jacob's age was seven times that of his son, what are their present ages. Question number three के सिक्स वाले पार्ट में दो कैरेक्टर हैं, एक है जैकोब, दूसरा है जैकोब का बेटा। दोनों की प्रेजेंट एज हमें फाइंड करनी है। जो भी कंडीशन दी गई है इक्वेशन बनाने के लिए उन पर आएंगे, लेकिन जो भी पहले हमें फाइंड करना है उसी को हम लेट कर लेते हैं सॉल्यूशन में। तो हम लिखेंगे यहां पर let age of Jacob be x, जो भी जैकोब है उसकी एज मान लेते हैं एक्स होगी। इसी तरह से एज ऑफ सन बी वाई, जो भी उसका बेटा है उसकी एज मान लेंगे वाई होगी। दोनों की प्रेजेंट एज एक्स और वाई हमने लेट कर ली है। अब यहां पर कंडीशन क्या दी गई है कि पांच साल बाद आज से पांच साल बाद की बात की गई है और आज से पांच साल पहले की बात की गई है। दो अलग-अलग कंडीशन है, दोनों अलग-अलग कंडीशन से हम इक्वेशंस बनाएंगे अलग-अलग। तो यहां पर लिखा है आफ्टर फाइव इयर्स यानी कि आज से पांच साल बाद, और यहां पर लिखा गया है लाइन के इस तरफ बिफोर फाइव इयर्स यानी कि आज से पांच साल पहले। सिंपल चीज समझना, यहां पर क्या लिखा गया है आफ्टर फाइव इयर्स है। जैकोब की एज आज एक्स है तो आज से पांच साल बाद कितनी हो जाएगी जैकोब की एज? अगर आज एक्स है तो पांच साल बाद वो पांच साल बड़ा हो जाएगा, यानी कि उसकी एज हो जाएगी यहां पर एक्स प्लस में फाइव, वो पांच साल बड़ा हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल बात है, आज से पांच साल बाद मेरी एज पांच साल में बड़ा हो जाऊंगा, आप भी पांच साल बड़े हो जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह से बेटे की एज वाई है, आज पांच साल बाद कितनी हो जाएगी, वो भी पांच साल बड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा एक्स, सॉरी वाई है उसके बेटे की एज आज वाई है तो पांच साल बाद हो जाएगा वाई प्लस में फाइव, वो भी पांच साल बड़ा हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल चीज हमने की है। अब यहां पर कंडीशन क्या दी गई है कि जैकोब की एज पांच साल बाद अपने बेटे की तीन गुनी होगी, उसके बेटे की पांच साल बाद एज इतनी है। अगर मैं इसका तीन गुना कर दूं, इसका थ्री टाइम्स कर दूं, तो जैकोब की एज के ये इक्वल हो जाता है। ठीक है, पांच साल बाद जो उसके बेटे की एज होगी, जो कि यहां पर y प्लस में फाइव है, इसका अगर थ्री टाइम्स कर दें तो जैकोब की एज के इक्वल हो जाता है। बिल्कुल सिंपल कंडीशन यहां पर हमने आफ्टर फाइव इयर्स वाली यूज करके ये एक इक्वेशन बना ली है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। यहां पर हमारा x प्लस में फाइव एज इट इज आएगा, इक्वल्स टू में यहां पर इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, थ्री को y में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थ्री वाई, उसके बाद थ्री को फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्टीन। आगे यहां पर जो भी हमारा x है वो एज इट इज आएगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे, थ्री वाई प्लस में फिफ्टीन हमारा एज इट इज रहेगा। यहां से प्लस का फाइव है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का फाइव है। जो भी हमारा x है as it is equals to में थ्री वाई भी आ जाएगा और फिफ्टीन में से फाइव को माइनस कर देंगे तो यहां पर आ जाएगा हमारा गाइज टेन। ये हो जाएगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन, एक इक्वेशन हमारी बन गई। इसी तरह से बिफोर फाइव ईयर्स की हमें कंडीशन लेनी है और यहां से भी एक इक्वेशन बना लेनी है। देखो गाइज, आज से पांच साल पहले मेरी एज आज जितनी भी हो, पांच साल पहले पांच साल मैं छोटा रहूंगा। इसी तरह से जैकोब की एज अगर आज एक्स है तो पांच साल पहले उसकी एज कितनी थी, एक्स माइनस वाई, वो पांच साल छोटा था। बिल्कुल इसी तरह से उसके बेटे की एज वाई है, पांच साल पहले कितनी थी, पांच साल वो भी छोटा था, यानी कि यहां पर हो जाएगा y माइनस में फाइव है। अब इसमें कंडीशन क्या दी गई है, फाइव इयर्स अगो यानी कि पांच साल पहले के लिए Jacob age was seven times है, जैकोब की एज उसके बेटे की एज से सेवन टाइम्स थी। उसके बेटे की एज पांच साल पहले y माइनस फाइव थी, इसका सेवन टाइम्स हम करेंगे तो वो जैकोब की एज के इक्वल हो जाता है। बिल्कुल सिंपल यहां पर हमने ये इक्वेशन बना ली, इसको भी सिंप्लीफाई करेंगे। सो यहां पर आएगा हमारा x minus five as it is equals to में जो भी ये ब्रैकेट है इसको ओपन करेंगे, सेवन को y से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा सेवन वाई माइनस में साइन एज इट इज सेवन को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, साइन माइनस का ही रहेगा, सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा थर्टी फाइव है। अब इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो x हमारा as it is seven y plus का है, इस तरफ लेकर आएंगे हो जाएगा माइनस का सेवन वाई इक्वल्स टू में हमारा जो भी माइनस का फाइव है दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे हो जाएगा प्लस का फाइव है और माइनस का थर्टी फाइव है ये एज इट इज यहां पर आ जाएगा। आगे यहाँ पर x as it is minus का seven y as it is equals to में फाइव में से थर्टी फाइव को माइनस करेंगे, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करते हैं तो साइन माइनस का आएगा और इनका डिफरेंस जो है वो है थर्टी यहाँ पर लिख देंगे। ये हो जाएगी गाइज हमारी सेकंड इक्वेशन। अब जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन में हमने x की वैल्यू फाइंड की है उस x की वैल्यू को सेकंड इक्वेशन में इस x की जगह पर सब्सटीट्यूट कर देना है। तो उसके लिए मैं यहां पर, यहां पर सोल्व करेंगे, यहां पर मैं लिखता हूं put x equals to three y plus ten in equation second. Second वाली इक्वेशन में x की जगह पर थ्री वाई प्लस में टेन हमें पुट करना है। तो इस वाली इक्वेशन को एज इट इज यहां पर लिख लेते हैं, x माइनस में सेवन वाई इक्वल्स टू में माइनस का थर्टी, हमें इस x की जगह पर क्या रखना है थ्री वाई प्लस में टेन। तो x की जगह पर आ गया हमारा थ्री वाई प्लस में उसके बाद आ जाएगा टेन, इसके बाद जो भी हमारा माइनस का सेवन वाई इक्वल्स टू में माइनस थर्टी है ये हमारे एज इट इज आ जाएंगे। अब इसको सोल्व करेंगे वैल्यू पुट करने के बाद। ध्यान रखना है जो भी वैल्यूज y वाली टर्म्स हैं उनको इकट्ठा लिखा जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा हमारा थ्री वाई, उसके बाद माइनस का सेवन वाई इक्वल्स टू में माइनस का थर्टी हमारा एज इट इज आ जाएगा। जो भी यहाँ पर टेन हमारा है ना प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे हो जाएगा माइनस का टेन। यहां पर क्या होगा थ्री वाई में से सेवन वाई को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज माइनस का फोर वाई और इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा माइनस थर्टी माइनस टेन, दोनों वैल्यूज माइनस की हैं तो ये प्लस हो जाएंगी लेकिन साइन माइनस का ही रहेगा। यहां पर थर्टी और टेन ऐड होने पर हो जाएगा फोर्टी, लेकिन साइन माइनस का ही रहेगा क्योंकि दोनों वैल्यूज माइनस की हैं। अब इस तरफ भी माइनस है, इस तरफ भी माइनस है, चलो छोड़ो इस चीज को भी छोड़ते हैं। y की वैल्यू फाइंड करते हैं, y इक्वल्स टू में माइनस फोर्टी हमारा एज इट इज, जो भी हमारा माइनस का फोर वाई के साथ मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ इसको शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज डिवाइड में माइनस फोर, ऊपर भी माइनस का साइन है नीचे भी माइनस का साइन है, माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा। जो भी फोर है उससे फोर्टी को कैंसिल किया जा सकता है, फोर से फोर्टी को कैंसिल करेंगे 10 टाइम्स पर y की वैल्यू हमें मिलेगी 10। जो भी हमारी y की वैल्यू आई है उसको हम पुट करेंगे फर्स्ट वाली इक्वेशन में, तो हमें x की वैल्यू भी मिल जाएगी। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन को यहाँ पर लिख लेता हूँ, जगह अभी हमारे पास है x इक्वल्स टू में थ्री वाई, उसके बाद प्लस में 10। यहाँ पर हमारा x एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में 3 आ जाएगा। y जो भी हमारा है उसकी वैल्यू हमने, इस वाले y की वैल्यू हमने फाइंड कर ली है 10, तो y की जगह पर हम 10 पुट करेंगे, प्लस का 10 एज इट इज आ जाएगा। x की वैल्यू क्या होगी, x इक्वल्स टू में 3 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज 30 प्लस में हो जाएगा 10। x इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा, 30 प्लस में 10, ये हो जाएगा गाइज हमारा 40। हमने दो चीजें फाइंड कर ली हैं, y की वैल्यू, यहां पर हमारी x की वैल्यू। अब बिल्कुल सिंपल एक लाइन में आंसर हम लिख देंगे। यहां पर मैं लिखता हूं जैकोब्स एज, जिसको हमने एक्सेलेट किया था, जैकोब की एज को हमने जो एक्सेलेट किया था उसकी वैल्यू यहां पर हमें 40 मिल गई है, तो जैकोब की एज हो जाएगी गाइज 40 ईयर्स। बिल्कुल इसी तरह से सन एज, जैकोब का जो बेटा है उसकी एज को हमने लेट किया था वाई, जिसकी वैल्यू यहां पर हमने फाइंड की है 10, तो जैकोब के बेटे की एज हो जाएगी गाइज 10 ईयर्स और जैकोब की हो जाएगी 40 ईयर्स। ये वाई रिप्रेजेंट करता है गाइज ईयर्स को, ये कोफिशिएंट और ये हमारा ये नहीं, ये वाला वाई नहीं है, ये रिप्रेजेंट करता है ईयर्स को। तो क्वेश्चन नंबर 3 के सिक्स्थ वाले पार्ट में जैकोब की एज 40 साल हो जाएगी, उसके बेटे की एज 10 साल हो जाएगी। ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 3 के सिक्स्थ वाले पार्ट का आंसर। इन्हीं आंसर्स के साथ क्वेश्चन नंबर 3 का सिक्स्थ वाला पार्ट हो जाता है कंप्लीट। इसी क्वेश्चन नंबर 3 के सिक्स्थ वाले पार्ट के साथ एक्सरसाइज 3.2 हो जाती है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी के सभी क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। अगर आए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर देना, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना। क्लास 10 से रिलेटेड जो भी एजुकेशनल कंटेंट है, वीडियोस हैं, चैनल पर इसी तरह से आते रहेंगे। इसके अलावा चैप्टर नंबर 3 की जो भी अदर वीडियोस हैं, इंट्रोडक्शन वाली वीडियो या फिर एक्सरसाइज वाली वीडियोस, सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।